नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। उत्तर प्रदेश का कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव करंट अफेयर है ये। उत्तर प्रदेश की जितनी भी सरकारी वेबसाइट है, प्लस जितने भी latest एक्ट हैं, latest रिपोर्ट्स हैं, जो गवर्नमेंट ऑथेंटिक साइट्स हैं, जहां से जितनी भी उत्तर प्रदेश की news होती है उन सबको छांट के लाया गया है ये करंट अफेयर। तो उत्तर प्रदेश specific complete comprehensive current affair का PAPA VIDEO है ये, इसको आप जरूर देखिए। जो लोग भी उत्तर प्रदेश के किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, uppsc आयोग के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, aro aro की, pcs की, beo की, लेक्चरर की, जीआईसी की, जितने भी वैकेंसी निकलती है uppsc की, जहां gs और करंट अफेयर आता है, उन सबके लिए जरूरी है ये video. UP triple S C exams में जहां जहां उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर पूछा जाने की संभावना रहती है, उन सबके लिए जरूरी है ये वीडियो। और अगर आप जो है उत्तर प्रदेश के बाहर के हैं लेकिन उत्तर प्रदेश के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो जरूर देखिएगा। वन स्टॉप डेस्टिनेशन है उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स को प्रिपेयर करने के लिए study for civil services. अगर आप study for civil services को फॉलो करते हैं तो यूपी के सारे एग्जाम्स में, uppsc के aro aro में हो गया, pcs में हो गया, beo में हो गया, और भी जितने एग्जाम्स हैं जहां gs और करंट आती है, उसके लिए आप सिर्फ और सिर्फ एक ही सोर्स पर रिलाई कर सकते हैं, वो है study for civil services. तो भैया ये उत्तर प्रदेश का कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव latest ट्रेंड और पैटर्न के हिसाब से कंप्लीटली रिवाइज्ड और अपडेटेड PAPA VIDEO है ये, इसको देखिए पूरा। वीडियो के लिए हम पहले ही बता चुके हैं, वीडियो फ्री थे, फ्री है, फ्री रहेंगे। पिछले 8 साल से इसको फॉलो करने वाला, स्ट्रिक्टली फॉलो करने वाला सिर्फ एक यूट्यूब चैनल है, वो है study for civil services. PDF paid ही रहेंगी इनकी। मंथली बाइलिंगुअल यूपी करंट की, बिहार करंट की, टोटल करंट की पीडीएफ आप हमारे ऐप में पा सकते हैं। PAPA पीडीएफ वाला फोल्डर में आप जो है सर्च करके बाई करके डाउनलोड कर सकते हैं। इस वाले वीडियो में पिछले 3 महीने का यूपी का, उत्तर प्रदेश का जितना करंट अफेयर सभी एग्जाम्स के लिए जरूरी है, सिर्फ उतना ही लिया गया है।
बाइलिंगुअल फॉर्मेट में study for civil services का Uttar Pradesh special current affair August month 2024 का हम लोग डिस्कस करेंगे। Study for civil services के किसी भी टेलीग्राम पेड ग्रुप में अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं तो इन गिवन नंबर्स पर कॉल करके व्हाट्सएप मैसेज करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। एग्रीमेंट सेक्शन सबसे पहले हम लोग करेंगे। एग्रीमेंट सेक्शन में 2024 अगस्त में जो एग्रीमेंट हुआ है, agreement between Uttar Pradesh defence industrial corridor और ministry of defence, Uttar Pradesh रक्षा औद्योगिक गलियारा और रक्षा मंत्रालय के मध्य समझौता हुआ है। तीन अत्याधुनिक परीक्षण सुविधा यानी कि टेस्टिंग फैसिलिटी यहाँ पर स्टैब्लिश करना है। इस एग्रीमेंट के अंतर्गत mechanical and materials centre, mechanical and materials testing centre ये कहाँ पे खुलेगा? लखनऊ में। और कानपुर में एक फैसिलिटी यहाँ पर खुलेगी अनमैंड एरियल सिस्टम्स के लिए और दूसरी खुलेगी कम्युनिकेशन सेक्टर की। तो कानपुर में कम्युनिकेशन सेक्टर और अनमैंड एरियल सिस्टम संबंधी फैसिलिटी खुलेगी और लखनऊ में एक फैसिलिटी खुलेगी मैकेनिकल एंड मटेरियल।
संबंधी भारत और डेनमार्क के बीच जो समझौता हुआ है, गंगा और अन्य नदियों को स्वच्छ और निर्मल बनाने की दिशा में सरकार प्रयास कर रही है उत्तर प्रदेश सरकार। तो भारत और डेनमार्क के बीच एक हरित रणनीतिक साझेदारी हुई है, यानी कि green strategic partnership. Green strategic partnership को साइन किया गया है इंडिया और डेनमार्क के बीच अगस्त 2024 में। Smart laboratory on clean rivers ये स्टैब्लिश की, किया गया है इसको वाराणसी में। तो ये वाराणसी में लेबोरेटरी स्टैब्लिश की गई, इसका उद्देश्य है वर्डा रिवर को कंजर्व करना, वरुणा रिवर को कंजर्व करना। पार्टनरशिप है यूनाइट ट्राईपार्टाइट एग्रीमेंट है department of water resources, river development and Ganga rejuvenation, government of India, Indian Institute of Technology, Banaras Hindu University यानी आई I T B H U के बीच और गवर्नमेंट ऑफ डेनमार्क के बीच यहाँ पर समझौता हुआ है to achieve excellence in conservation and management of small rivers. Appointment section 2024 में लेफ्टिनेंट general साधना सक्सेना नायर का appointment first women director general of medical services army में इनका चयन किया गया है। Lieutenant general Sadhana Saxena on August 1st, uh, 2024 has assumed the office of Director General of Medical Services Army, and becoming the first woman to be appointed to this prestigious position. इससे पहले ये जो है फर्स्ट वुमेन थी जिन्होंने डीजी हॉस्पिटल सर्विसेज में जो है एयर मार्शल की रैंक तक प्राप्त की थी। अब ये उत्तर प्रदेश से कैसे संबंधित है? इनकी जो इनिशियल स्कूलिंग हुई है ये सेंट मैरी लखनऊ से हुई है। स्कूलिंग इनकी हुई लखनऊ से, तो इस वजह से हमने इसको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर में शामिल किया है। फिर कीर्ति पांडे उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग की अध्यक्ष बनाई गई हैं। गोरखपुर यूनिवर्सिटी की सोशियोलॉजी के प्रोफेसर डॉक्टर कीर्ति पांडे को उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का अध्यक्ष घोषित किया गया है। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग अधिनियम कब अस्तित्व में आया था? 2023 में। एसएसबी महानिदेशक आईपीएस दलजीत सिंह चौधरी सीमा सुरक्षा बल यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के डायरेक्टर general बने हैं। ठीक है, यूपी कैडर के आईपीएस ऑफिसर थे, तो इस वजह से इनका नाम हमने लिया है। अवार्ड्स एंड ऑनर्स पे देख लेते हैं। राजस्व श्रेणी में सर्वोच्च सम्मान प्लैटिनम पुरस्कार 2024, highest honour in the revenue category platinum award 2024। राजस्व श्रेणी में सर्वोच्च सम्मान प्लैटिनम अवार्ड 2024 उत्तर प्रदेश राज्य कर विभाग को मिला स्कॉच ग्रुप की तरफ से। उत्तर प्रदेश राज्य कर विभाग को यह पुरस्कार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित स्क्रूटनी नोटिस प्रोजेक्ट के लिए दिया गया है। ए एन अवार्ड यानी कि American Academy of Neurology award 2023 doctor Abhishek Pathak को और डॉक्टर आनंद को मिला है। बीएचयू स्थित जो चिकित्सा विज्ञान संस्थान के न्यूरोलॉजी विभाग के एसोसिएट प्रोफेसर हैं डॉक्टर अभिषेक पाठक और असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर आनंद आनंद, इनको अमेरिकन एकेडमी ऑफ न्यूरोलॉजी का ये अवार्ड मिला है 2023 के लिए। ठीक है, इसके बाद राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2024 देख लेते हैं। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की तरफ से दिया जाता है। द्रौपदी मुर्मू ये अवार्ड प्रेजेंट करते हैं अवार्डीज को। इसमें वैसे तो 40 प्लस शिक्षक हैं पूरे देश से अवार्ड किए गए हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश के शिक्षक सिर्फ दो हैं। रविकांत द्विवेदी प्राइमरी स्कूल भागेसर पहाड़ी मिर्ज़ापुर से हैं। मिर्ज़ापुर से रविकांत द्विवेदी शिक्षक पुरस्कार में अवार्डी और Shyam Prakash Maurya upper primary school Malhupur Mandhat Pratapgarh से। तो प्रतापगढ़ और मिर्ज़ापुर से दो टीचर्स को नेशनल टीचर्स अवार्ड 2024 में शिक्षा मंत्रालय की तरफ़ से सम्मानित किया गया है। ठीक है, क्यों सम्मानित किया गया इसकी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। एटलीस्ट नाम और किस ज़िले से आते हैं ये दोनों शिक्षक ये ध्यान रख सकते हैं। आगे समिट सेक्शन या कॉन्फ्रेंस सेक्शन पे सेकंड रीजनल प्रोग्राम हमारा संविधान हमारा सम्मान, ये कहाँ पे हुआ था? प्रयागराज उत्तर प्रदेश में। इस अभियान का पहला क्षेत्रीय कार्यक्रम बीकानेर राजस्थान में हुआ था और ये सेकंड रीजनल प्रोग्राम प्रयागराज में हुआ था उत्तर प्रदेश में। डिजिटल यूपी कॉन्क्लेव लखनऊ में हुआ था, राजधानी लखनऊ में डिजिटल यूपी कॉन्क्लेव। इसका आयोजन द इकोनॉमिक टाइम्स द्वारा और आईटी और इलेक्ट्रॉनिक विभाग उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किया गया था। इसका मुख्य विषय unlimited potential in the governance and technology transformation. इसका उद्देश्य राज्य के डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन पर चर्चा करना और नवाचार को प्रमोट करना था। इसके अलावा ज़्यादा कुछ नहीं। उसके बाद कृषि भारत वैश्विक किसान शिखर सम्मेलन ग्लोबल फार्मर समिट 2024 लखनऊ में हुई थी। कृषि भारत ग्लोबल फार्मर समिट ये लखनऊ में होगी। एक्चुअली इसका आयोजन किया नहीं गया था, अनाउंस किया गया था कि इसका आयोजन होगा। सी आई आई यानी कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज के द्वारा नवंबर 2024 में। स्कीम्स कैंपेन पे आ जाते हैं। Agri business and entrepreneurship project कृषि विभाग के द्वारा ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया। उत्तर प्रदेश सरकार विश्व बैंक द्वारा वित्त पोषित चार हजार करोड़ रुपए की कृषि व्यवसाय और उद्यमिता परियोजना शुरू करेगी। इसका, इस परियोजना से पूर्वी उत्तर प्रदेश और बुंदेलखंड के 28 जिलों के किसानों और कृषि समूहों और एमएसएमई को लाभ होगा। तो वर्ल्ड बैंक फंडेड ये प्रोजेक्ट है चार हजार करोड़ रुपए का। एग्री बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप प्रोजेक्ट, इसका उद्देश्य ग्रामीण आय को बूस्ट करना है। अब मुख्यमंत्री युवा उद्यम विकास योजना, chief minister youth enterprise development campaign scheme, August 2024 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने राज्य के युवाओं को रोजगार के अवसरों को बढ़ाने के लिए मुख्यमंत्री युवा उद्यम विकास अभियान योजना शुरू करने की घोषणा की थी। मुख्यमंत्री युवा उद्यम विकास अभियान योजना 15 अगस्त 2024 को राज्य की राजधानी लखनऊ में आयोजित अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के समारोह पर जो है की गई थी। योजना के तहत राज्य सरकार ने राज्य में 10 लाख नए एमएसएमई स्थापित करने का लक्ष्य रखा है। इसके अलावा केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट के बारे में बात करते हैं। अक्सर चर्चा में रहता है केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट, इसको अप्रूवल मिला था काफ़ी पहले दिसंबर 2021 में, लेकिन ये प्रोजेक्ट लेट हो रहा है एनवायरमेंटल और अदर इश्यूज की वजह से ये बन नहीं पा रहा है। इसका कुल मिलाकर उद्देश्य है जो केन नदी उत्तर प्रदेश में बहती है, करेक्शन करेंगे, केन रिवर जो मध्य प्रदेश में बहती है उसका सरप्लस वाटर बेतवा से लिंक किया जाना है। बेतवा बुंदेलखंड में बहती है और ये सूख जाती है, तो सरप्लस वाटर जो केन का है उसको रिवर को लिंक करके बेतवा में ट्रांसफॉर्म करने का, जिससे बुंदेलखंड को पानी मिल सके। तो दिसंबर 2021 में प्रोजेक्ट अप्रूव हो चुका है, लेकिन एनवायरमेंटल और पॉलिटिकल इश्यूज की वजह से ये आगे नहीं बढ़ पा रहा है। केन और बेतवा दोनों ही यमुना नदी की ट्रिब्यूटरीज हैं।
ये किस बैंक की ट्रिब्यूटरी है आप कमेंट करके बता सकते हैं। क्या ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है और क्या ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है यमुना रिवर की, आप कमेंट करके बता सकते हैं। इंडेक्स और रिपोर्ट देख लेते हैं। आकांक्षात्मक विकास खंड कार्यक्रम यानी कि एस्पिरेशनल डेवलपमेंट ब्लॉक प्रोग्राम जनवरी से मार्च 2024 की जो रैंकिंग आई थी नीति आयोग के द्वारा, इसमें ओवरऑल परफॉर्मेंस की रैंकिंग में जिन ब्लॉक्स को पहला स्थान दूसरा स्थान मिला है वो कौन कौन से हैं? जमनुहा ब्लॉक श्रावस्ती का, ये top block in northern India zone, मतलब ये टॉप ब्लॉक है ओवरऑल परफॉर्मेंस में, top block in northern India zone में। संडीला ब्लॉक हरदोई टॉप पर है और सेकंड है जगदीशपुर ब्लॉक अमेठी। तो उत्तर प्रदेश को मिलाकर टॉप पर है नॉर्दर्न जोन में भी और ओवरऑल परफॉर्मेंस में भी। दूसरे स्थान पर कौन है? जम्मा लामदुगु मंडल के आकांक्षी ब्लॉक के लिए दूसरा स्थान यहाँ पर मिला है। ये वाईएसआर जिले का आंध्र प्रदेश में। इसके बाद हेल्थ रैंकिंग डैशबोर्ड जो है, स्वास्थ्य सुविधाओं में उत्तर प्रदेश का शीर्ष शहर, मासिक रैंकिंग जो जुलाई मंथ की थी उसमें स्वास्थ्य सुविधाओं में उत्तर प्रदेश का शीर्ष शहर कौन है? वाराणसी है, वाराणसी टॉप पर है फर्स्ट। और इन इन ब्लॉक का बेहतरीन प्रदर्शन रहा है। Araji line block, Kashi Vidyapeeth block, Pindra block. Block वाला जो आप चाहें तो छोड़ सकते हैं, आप ये कम से कम डिस्ट्रिक्ट वाला ध्यान रखिए कौन सा डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर, ये कौन सा सिटी। state हेल्थ फैसिलिटीज़ की मंथली रैंकिंग में जुलाई मंथ की रैंकिंग में टॉप पर रहा है वाराणसी। अब आ जाते हैं एमसीक्यू सेक्शन पे। उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध संशोधन विधेयक, जिसको लव जिहाद बिल भी कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश में, इसके संबंध में गलत कथन क्या है? This bill was passed by Uttar Pradesh government on thirty July two thousand twenty four, तीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को बिल पारित किया गया था, ये सही है। इसके बाद है कि under this bill the maximum punishment for life imprisonment has been provided for the offenders convicted under specific circumstances. मतलब इस बिल में अधिकतम जो सजा हो सकती है वो आजीवन कारावास तक बढ़ा दी गई है। पहले दस ईयर तक की सजा का यहाँ पर प्रावधान था, पचास हजार रुपये जुर्माने तक का प्रावधान था, लेकिन अधिकतम सजा अब ये बढ़ा दी गई है, लाइफ इम्प्रिजनमेंट तक कर दी गई है। The UP prohibition of unlawful conversion of religion bill ये इंट्रोड्यूस किया गया था लेजिस्लेटिव असेंबली में मानसून सेशन के पहले दिन, ये सही है। तो कोई भी स्टेटमेंट इसमें रॉन्ग नहीं है, आंसर यहाँ पर हो जाएगा और डी यहाँ पे सही है। उत्तर प्रदेश हरित सड़क अवसंरचना विकास ग्रिड्स के अंतर्गत उत्तर प्रदेश की पहली एकीकृत शहरी सड़क या फिर ग्रीन रोड उत्तर प्रदेश के किस जिले में बनेगी? Uttar Pradesh first integrated urban road या फिर ग्रीन रोड बनेगी मेरठ में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, Meerut. Option number A Meerut. The project is expected to be completed by June 2026। जून 2026 तक, जून 2026 तक प्रोजेक्ट के कंप्लीट होने की उम्मीद है, ये है यहाँ पे। इसके बाद आ जाते हैं उत्तर प्रदेश के किस जिले में गंगा नदी पर बन रहा नौ दशमलव नौ शून्य किलोमीटर लंबा केबल ब्रिज उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा केबल ब्रिज होगा। नौ दशमलव नौ शून्य किलोमीटर लंबा केबल ब्रिज गंगा रिवर पर लॉन्गेस्ट केबल ब्रिज होगा उत्तर प्रदेश का, ये होगा फाफा मऊ में बन रहा है प्रयागराज में।
इसमें कहा गया है कि ऐसे दो टावर बनेंगे जिनका डिज़ाइन एफिल टावर से प्रेरित होगा। उत्तर प्रदेश सरकार निम्नलिखित में से किन एक्सप्रेसवे के किनारे इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग और लॉजिस्टिक क्लस्टर स्थापित करेगी? दिए गए कोड की सहायता से आंसर करना है। गंगा एक्सप्रेसवे पर करेगी, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे पर भी, घाघरा आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर भी करेगी और गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे पर भी करेगी। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा all of the above correct. Answer यहाँ पर हो जाएगा डी। सभी एक्सप्रेसवे पर ही लॉजिस्टिक क्लस्टर्स बनाए जाएंगे। Manufacturing and logistics clusters Uttar Pradesh government बनाएगी। तैंतीस ऐसे इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग और लॉजिस्टिक क्लस्टर बनाए जाएंगे along expressway of thirty district. हाल ही में किस शहर को उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति 2022 के अंतर्गत आदर्श या फिर मॉडल सौर शहर या फिर उत्तर प्रदेश मॉडल सोलर सिटी घोषित किया गया है? ये बनेगा अयोध्या। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, अयोध्या। सौर ऊर्जा नीति 2022 में अयोध्या को मॉडल सोलर सिटी के रूप में डेवलप करने का यहाँ पर निर्णय लिया गया है। इसके बाद अगस्त 2024 में राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी ने शैक्षणिक वर्ष 2024-25 के लिए उत्तर प्रदेश के सात शहरों में सात नए मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस कार्यक्रम शुरू करने की मंजूरी दे दी है। निम्नलिखित में से कौन सा वो शहर नहीं है? गोरखपुर इसमें नहीं शामिल है। बाकी 600 एमबीबीएस सीट्स यहाँ पर ऑटोनोमस state मेडिकल कॉलेजेस में अप्रूव कर दी गई हैं नेशनल मेडिकल कमीशन के द्वारा, बिजनौर, बुलंदशहर, कुशीनगर, पीलीभीत, सुल्तानपुर, कानपुर देहात और ललितपुर के लिए। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी द्वारा उत्तर प्रदेश के अनधिकृत क्षेत्रों में अपशिष्ट फैलाने और ठोस अपशिष्ट डालने पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया गया है। इस बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। प्रतिबंध का उल्लंघन करने पर पाँच हजार रुपये से पचास हजार रुपये तक का जुर्माना लगाया जाएगा। ये सही। NGT has passed this complete ban on the petition regarding water pollution due to dumping of waste on the embankment of Rapti river. Rapti river के तटबंध पर अपशिष्ट डालने के कारण एनजीटी को ये निर्णय लेना पड़ा है। तो यहाँ पर बहुत करेक्ट है, आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा सी। सी यहाँ पे सही है। इसके बाद 21 से 29 जुलाई 2024 तक ईरान के इस्फहान में आयोजित चौवनवें अंतर्राष्ट्रीय भौतिकी ओलंपियाड में उत्तर प्रदेश के किस खिलाड़ी ने रजत जीता था? ये जीता था भाव्या तिवारी ने। भाव्या तिवारी जो है नोएडा को बिलोंग करती हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, भाव्या तिवारी। एक्चुअली भव्य तिवारी इनका नाम है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। उत्तर प्रदेश में स्वच्छ नदियों पर स्मार्ट प्रयोगशाला एस एल सी आर योजना के संबंध में कौन सा कथन सही है? भारत और डेनमार्क के बीच हरित रणनीतिक साझेदारी के तहत वाराणसी में स्वच्छ नदियों पर स्मार्ट प्रयोगशाला की स्थापना की गई है। वरुणा वरुणा नदी के पुनरुद्धार के लिए ऐसी स्मार्ट लेबोरेटरी कहाँ पे खोली गई है? आ, आ, कह सकते हैं वाराणसी में बी एच यू के सहयोग से। तो ये भी सही है। भारत सरकार और डेनमार्क सरकार के बीच छोटी नदियों के पुनरुद्धार और प्रबंधन में उत्कृष्टता लाने के लिए एक अनूठी द्विपक्षीय पहल है, ये भी सही है। आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा D, all of the above correct, D यहाँ पे सही है।
वरुणा नदी के बारे में बात करें तो एक माइनर ट्रिब्यूटरी है, गंगा नदी की एक छोटी सहायक नदी है, प्रयागराज के फूलपुर से निकलती है और वाराणसी जिले के सराय मोहाना के पास गंगा में मिल जाती है। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व में बाघ मित्र कार्यक्रम आयोजित किया जाता है? बाघ मित्र कार्यक्रम आयोजित किया जाता है पीलीभीत टाइगर रिजर्व में, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। बाघ मित्र इनिशिएटिव को अभी पीएम मोदी जी ने अपने मन की बात कार्यक्रम में मेंशन किया था और ये इनिशिएटिव कब से शुरू किया गया था? ये शुरू किया गया था योगी आदित्यनाथ जी की पहल पर 2019 से। बाघ मित्र ऐप भी लास्ट ईयर जारी किया गया था, अगर आपको याद हो। एंटी रोमियो स्क्वाड दल के संदर्भ में गलत कथनों का चयन करना है। सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने इसको रीएक्टिवेट कर दिया एंटी रोमियो स्क्वाड, जो कुछ समय के लिए बंद कर दिया गया था। The aim is to curb molestation of women and provide them more security, ये सही। आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा C, one and two both correct. चौदह अगस्त 2024 को उत्तर प्रदेश में विभाजन विभीषिका दिवस मनाया गया था। इस दिवस को पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? विभाजन विभीषिका दिवस सबसे पहली बार मनाया गया था 2021 में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। निम्नलिखित में से कथनों पर विचार करना है। उत्तर प्रदेश शिक्षा की गुणवत्ता में सीधा सुधारों के प्रयासों के तहत विद्या समीक्षा केंद्रों के लिए टोल फ्री नंबर प्रणाली लागू करेगा, ये सही। विद्या समीक्षा केंद्र के लिए जो है टोल फ्री नंबर सिस्टम यहाँ पे शुरू किया जा, किया जाएगा। Uttar Pradesh government has provided financial assistance of rupees ten crore to government of Uttarakhand for relief measures, ये गलत है। वायनाड को अभी 10 करोड़ रुपए उत्तर प्रदेश ने दिए थे, जो वायनाड डिस्ट्रिक्ट में जो लैंडस्लाइड हुई थी उसके लिए, तो ये वाला रॉन्ग है, सेकंड वाला। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा ए ओनली, फर्स्ट ओनली सही है। उत्तर प्रदेश सरकार शिक्षा की गुणवत्ता के सुधार के प्रयासों के तहत विद्या समीक्षा केंद्रों के लिए टोल फ्री नंबर लागू करेगी, तो ओनली वन यहाँ पे सही है, केवल एक। उत्तर प्रदेश सरकार अपने टूरिज्म को पाँच गुना या फाइव फोल्ड किस ईयर तक बढ़ाना चाहती है? तो 2028 तक तो अपने टूरिज्म को पाँच गुना उत्तर प्रदेश सरकार बढ़ाना चाहती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। सत्ताईस अगस्त 2024 को उत्तर प्रदेश सरकार ने 500 से अधिक संस्कृत विद्यालयों में पढ़ने वाले सभी छात्रों को छात्रवृत्ति देने का निर्णय लिया है। छात्रवृत्ति के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? छः और सात के बच्चों को पचास रुपये और आठवीं कक्षा के बच्चों को पिछहत्तर रुपये दिए जाएंगे, ये तो करेक्ट है। सेकंड है कि नौ और बारह के नौ दस के छात्रों को एक सौ पच्चीस रुपये प्रति माह और ग्यारह और बारह के छात्रों को एक सौ पचहत्तर रुपये दिए जाएंगे। ये सेकंड वाला गलत है क्योंकि नौ और दस के छात्रों को छात्रवृत्ति जो मिलेगी वो मिलेगी सौ रुपये पर मंथ और एक सौ पचहत्तर की जगह यहाँ पर मिलेगी दो सौ रुपये पर मंथ ग्यारह और बारह के छात्रों को। तो सेकंड वाला रॉन्ग है। और इसमें जो पहले इनकम लिमिट थी कि इनकम लिमिट पचास हज़ार रुपये पर साल होनी चाहिए, इसको हटा दिया गया है। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा आ, कौन सा यहाँ पे करेक्ट पूछा गया था, वन और थ्री ओनली करेक्ट है, सी यहाँ पे सही है, सी। अगस्त 2024 में उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने रेलवे स्टेशनों के नाम बदलने की मंजूरी दी थी? उत्तर प्रदेश सरकार ने आठ रेलवे स्टेशन के नाम बदलने की मंजूरी दी थी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है, आठ।
उत्तर प्रदेश बोर्ड की व्यावसायिक शिक्षा के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करें और दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनें। उत्तर प्रदेश बोर्ड से मान्य प्राप्त मान्यता प्राप्त स्कूल कक्षा छः से ही व्यावसायिक शिक्षा को शामिल करने की तैयारी कर रहे हैं। मतलब उत्तर प्रदेश बोर्ड से मान्यता प्राप्त स्कूल क्लास सिक्स से ही वोकेशनल एजुकेशन यहाँ पर छात्रों को देने लगेंगे। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी में जो ये कह सकते हैं फ्रेमवर्क रखा गया था, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क फ्रेमवर्क उसी के अंतर्गत ये योजना लागू की जाएगी। मेन ऑब्जेक्टिव है कि इंपॉर्टेंट स्किल सभी वोकेशनल सब्जेक्ट्स की स्टूडेंट के पास हो जब तक वो क्लास नाइन तक पहुंचे। ये दिया हुआ है, जबकि ये होना चाहिए क्लास बारह तक जब तक पहुंचेंगे स्टूडेंट्स तब तक उनके पास हर सब्जेक्ट की थोड़ी बहुत वोकेशनल स्किल्स होगी। तो ये थर्ड वाला रॉन्ग है। यहाँ पर कक्षा नौ की जगह होना चाहिए क्लास ट्वेल्थ, यहाँ पर होना चाहिए क्लास ट्वेल्थ। हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? आंसर यहाँ पर हो जाएगा one and two only correct, one and two only A. आगे बढ़ते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश के पहले सोलर एक्सप्रेसवे के बारे में कौन सा कथन गलत है? उत्तर प्रदेश सरकार बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे को प्रदेश के पहले सोलर एक्सप्रेसवे के रूप में विकसित करने जा रही है। ये सही है। उत्तर प्रदेश का जो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे वो सोलर एक्सप्रेसवे बनेगा और सत्रह सत्रह सौ एकर्स में एक सोलर पार्क बनेगा और दो सौ छियानवे किलोमीटर लॉन्ग एक्सप्रेसवे के किनारे यहाँ पर एक तरीके से सोलर पार्क होगा। ये उत्तर प्रदेश का लॉन्गेस्ट सोलर पार्क होगा, ये सही। और ये 590 मेगावाट डेली इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा। इसके किनारे तीस हज़ार पौधे लगाए जाएंगे। ये आंकड़ा गलत है क्योंकि साढ़े चार सौ मेगावाट की इलेक्ट्रिसिटी सृजित करेगा और पच्चीस हज़ार सैपलिंग्स या पौधे यहाँ पे लगाए जाएंगे। तो हमारा आंसर उसमें हो जाएगा सी इनकरेक्ट है, मतलब थर्ड वाला इनकरेक्ट है, सी यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने पेरिस ओलंपिक 2024 में कांस्य पदक विजेता हॉकी टीम में शामिल राज्य के प्रत्येक खिलाड़ी को कितनी धनराशि देने की घोषणा की थी? यहाँ पर एक करोड़ रुपए, मतलब हॉकी टीम ने जो ब्रॉन्ज जीता था उस उस टीम में जितने उत्तर प्रदेश के खिलाड़ी हैं उनको एक एक करोड़ रुपए देने की घोषणा की थी। इसमें उत्तर प्रदेश से शामिल खिलाड़ी कौन कौन से हैं? राजकुमार पाल और ललित उपाध्याय। राजकुमार पाल और ललित उपाध्याय जो है हॉकी टीम में शामिल थे। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी। इसके बाद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा राज्य को वैश्विक आईटी हब बनने के लिए बनाने के लिए पांच जिलों को आईटी और आईटीईएस सेक्टर के प्रमुख केंद्रों के रूप में विकसित किए जाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। कौन सा वो जिला शामिल नहीं है इस प्रोग्राम में? मेजर सेंटर जो आईटी और आईटीईएस के लिए डेवलप किया जाएगा, इनमें से कौन सा वो डिस्ट्रिक्ट नहीं है? तो किसको डेवलप किया जाना है ये देख लीजिए। गौतम बुद्ध नगर, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी और प्रयागराज को मेजर हब आईटी और आईटीईएस के लिए डेवलप किया जाना है। गोरखपुर इसमें नहीं इंक्लूडेड है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, गोरखपुर इसमें इंक्लूडेड नहीं है। इसके बाद भारत के पहले एआई आधारित आंगनबाड़ी केंद्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? भारत का पहला एआई बेस्ड आंगनबाड़ी सेंटर इसको इनॉग्रेट किया गया था मुरादाबाद में चार जुलाई 2024 को, ये गलत है क्योंकि इसको इनॉग्रेट किया गया था गाजियाबाद में चार अगस्त 2024 को, विलेज मूर्ति गाजियाबाद में, और इसका उद्घाटन योगी आदित्यनाथ जी ने किया था, ये भी गलत है। उत्तर प्रदेश गवर्नर आनंदीबेन पटेल ने लॉन्च किया था country's first AI based anganwadi. तो हमारा आंसर इसमें क्या हो जाएगा?
इनकरेक्ट दोनों ही हैं, both one and two correct, answer यहाँ पे सी होगा। इसके बाद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के बारे में कौन सा कथन यहाँ पे सही है? पंद्रह अगस्त को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी ने स्वतंत्रता दिवस पर लगातार आठवीं बार ध्वजारोहण करा था और राज्य के पहले मुख्यमंत्री बन गए थे जिन्होंने लगातार आठ बार ध्वजारोहण पंद्रह अगस्त पर किया हो। सही। और ये स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद पश्चात लगातार इतनी अवधि तक उत्तर प्रदेश के सीएम रहने का रिकॉर्ड भी इनके नाम दर्ज हो गया, ये सही। आंसर हो जाएगा यहाँ पे C, one and two both correct. C यहाँ पे सही उत्तर है। निम्नलिखित कथन का चयन करना है। विगत दस वर्षों में पूरे भारत में अब तक तिरपन करोड़ से अधिक प्रधानमंत्री जनधन खाते खुलवाए गए हैं, जिसमें से उत्तर प्रदेश नौ दशमलव चार छह करोड़ खातों के साथ रा, राज्यों में शीर्ष पर है। ये फैक्ट सही है। तिरपन करोड़ प्रधानमंत्री जनधन खातों में से नौ दशमलव चार छह करोड़ अकाउंट उत्तर प्रदेश से खोले गए हैं। आज़ादी भारतीय संविधान के पचहत्तर वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में नौ दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए की लागत से यूपी का पहला संविधान पार्क बनाया जाएगा, ये सही है। आंसर यहाँ पर होगा C, one and two both correct. C. Constitution park ये कहाँ पे डेवलप किया जाएगा? सेक्टर टेन मुरादाबाद में। सेक्टर टेन मुरादाबाद में। इसके बाद आ जाते हैं केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के प्राइवेट एफएम रेडियो चरण तीन नीति के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के बत्तीस कस्बों शहरों में कुल कितने प्राइवेट एफएम रेडियो स्टेशन शुरू करने की मंजूरी प्रदान की गई थी? बत्तीस शहरों कस्बों में कुल hundred private FM radio station establish किए जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। वाराणसी और लखनऊ के जीआई टैग उत्पाद के संबंध में कौन सा कथन सही है? वाराणसी की पवित्र मिट्टी से बनी लक्ष्मी गणेश की अद्वितीय मूर्तियों को जीआई रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन किया गया है। ध्यान रखिएगा अभी जीआई टैग मिला नहीं है। और क्ले क्राफ्ट जो लखनऊ का है फेमस क्ले क्राफ्ट ऑफ मेरठ के प्रदेश बिगुल को जीआई रजिस्ट्रेशन के लिए चेन्नई स्थित कार्यालय भेजा गया है। ये दोनों कथन सही है। अभी जैसे ही जीआई अप्रूव होता है इनका आगे के मंथ में हम अपडेट करेंगे आपको करंट अफेयर में। Varanasi has now become the largest GI center of the country where 32 products have been received GI so far. Varanasi के 32 उत्पादों को जीआई टैग प्राप्त है, ये सही है। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा all of the above correct, सभी कथन यहाँ पे सही है। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस शहर में साइकिल चलाने के लिए स्कूली बच्चों को हेलमेट पहनना अनिवार्य कर दिया गया है? मिर्जापुर में नियम लागू कर दिया गया है कि साइकिल से स्कूल जाने वाले बच्चे भी हेलमेट पहनेंगे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। नैनो मेडिकल के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पे सही है? अगस्त 2024 में उत्तर प्रदेश के IT BHU biomedical engineering school के associate professor doctor Pradeep Paik और उनकी अनुसंधान टीम ने ड्रग रेजिस्टेंट इन्फेक्शियस डिसीज के प्रबंधन के लिए कम लागत वाली नैनो मेडिसिन विकसित की है, सही। और ये इस नैनो मेडिसिन को कठोर परिस्थितियों, अत्यधिक तापमान पर भी स्थिर पाया गया और सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकने में प्रभावी है, ये भी सही, ठीक है। हाँ, ये नैनो एंटी माइक्रोबियल तत्व अकार्बनिक धातु धातुई यौगिक है जिसमें नैनो मेडिसिन कणों के आकार थ्री से पाँच नैनोमीटर के हैं, ये भी सही। आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा डी, सभी कथन यहाँ पर सही है नैनो मेडिसिन के बारे में डी।
नैनो मेडिसिन का प्री क्लिनिकल चूहों पर अध्ययन और परीक्षण किया गया और इसकी उत्कृष्ट चिकित्सीय क्षमता की पुष्टि की गई है। भारत के भक्ति वेदांत सांस्कृतिक केंद्र के बारे में सही कथन या कथनों का चयन करना है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में भारत के पहले भक्ति वेदांत सांस्कृतिक केंद्र को शुरू किया गया है। पहला कथन सही, India first Bhakti Vedanta cultural centre will be started in Prayagraj, it will be inaugurated by prime minister of India, ये गलत है। Chief minister of Uttar Pradesh इसका उद्घाटन करेंगे। बारह डिपार्टमेंट ओपन किए जाएंगे इसमें। मल्टी स्टोरी सेंटर होगा, यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाएगी प्रीस्ट को for bhajan kirtan to chanting mantras, ये भी सही है। हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड करना है, वन और थ्री यहाँ पे करेक्ट है, one three correct, option number A correct. इसके बाद सही कथन का चुनाव। अगस्त 2024 में उत्तर प्रदेश के लखनऊ के निवासी कैप्टन शुभांशु शुक्ला को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो और अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के संयुक्त मिशन गगनयान के लिए चुना गया है। उत्तर प्रदेश रोडवेज बसों में यूरिया का इस्तेमाल बसों की एवरेज और इंजन परफॉर्मेंस को सुधारने के लिए किया जा रहा है, ये भी सही है। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। आंसर हो जाएगा C, one and two both correct, C यहाँ पे सही है। कानपुर में स्थित छत्रपति शाहू जी महाराज विश्वविद्यालय के लाइफ साइंसेस विभाग में फैकल्टी डॉक्टर राकेश शर्मा के शोध के बाद से अब भूसे से इलेक्ट्रिक डिवाइस चार्ज किए जा सकेंगे, ये सही। इसके बाद उत्तर प्रदेश सरकार गन्ने के बजाय मक्के से इथेनॉल उत्पादन करने की योजना बना रही है, ये सही। रामनगरी अयोध्या में राम मंदिर की सुरक्षा में अलग अलग एजेंसियों के कंट्रोल रूम और कार्यालय के लिए केंद्र और प्रदेश सरकार की ओर से मतलब केंद्र व प्रदेश सरकार की ओर से इंटीग्रेटेड कमांड सेंटर का निर्माण कराया जा रहा है, जिससे राम मंदिर की थीम पर बनाया जा रहा है, ये सही। आंसर यहाँ पर क्या होगा? करेक्ट है सी, सभी कथन यहाँ पे करेक्ट है। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? उत्तर प्रदेश महिलाओं द्वारा स्टार्टअप शुरू करने में भारत में प्रथम स्थान पर है, ये रॉन्ग है। Uttar Pradesh rank second in the country in the startup started by women, Maharashtra first पर है वुमेन द्वारा स्टार्टअप शुरू किए जाने के मामले में। नंबर ऑफ स्टार्टअप जो वुमेन द्वारा शुरू किए जाते हैं उसके मामले में उत्तर प्रदेश सेकंड पर है, फर्स्ट पर नहीं, तो ये रॉन्ग हो गया। योगी आदित्यनाथ जी ने यहाँ पर India most popular chief minister का टाइटल जीता था मूड ऑफ the nation survey में, ये सही। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा only one incorrect, only one incorrect A. एक बार फिर से रॉन्ग स्टेटमेंट चुनना है। आईआईटी बीएचयू के बायोकेमिकल इंजीनियरिंग विभाग के रिसर्चर्स ने गंगा नदी में शैवालों की दो नई प्रजातियां खोजी हैं जो गंगा के जल में मलजल को साफ करने में सक्षम है। इन एल्गी को नाम दिया गया V S M one V S M two. तो ये सही सही स्टेटमेंट है। रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा? सेकंड वाला, क्योंकि इस पर लिखा हुआ है the first state drone post या फिर चौकी कहाँ पे बिल्ड की जाएगी? कानपुर में। उत्तर प्रदेश में कानपुर शहर में राज्य की पहली ड्रोन चौकी का निर्माण किया जाएगा। ये रॉन्ग है क्योंकि लखनऊ में होना राजधानी में। Uttar Pradesh has become the second state after Maharashtra to perform e registry. तो ये भी कथन सही है। आंसर हो जाएगा हमारा रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा, रॉन्ग है, ओनली सेकंड।
अभी यहाँ पे सही है, ओनली सेकंड। सिग्नेचर ब्रिज के संबंध में क्या सही? वाराणसी के राजघाट पुल की आयु खत्म होने के बाद वाराणसी में एक नए सिग्नेचर ब्रिज का निर्माण किया जाएगा, सही। Signature bridge will be built on the Ganga river, will be the first bridge in the country to have six lane road and four lane railway track, तो ये भी सही। और थर्ड स्टेटमेंट इसमें पूछा है the construction of this bridge will be completed in the year 2029, ये यहाँ पे रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि कंस्ट्रक्शन यहाँ पे शुरू होगा 2028 में, 2028 में यहाँ पर कंप्लीट होगा, तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा one and two only correct, one and two only. Uttar Pradesh संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट, इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण में उत्तर प्रदेश अग्रणी राज्य है जो ई गवर्नेंस और तकनीकी बदलावों के साथ कदमताल करते हुए बुनियादी संरचना में लगातार बदलाव कर रहा है। इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण क्लस्टर, इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण क्षेत्र, औद्योगिक क्लस्टर और विशेष आर्थिक क्षेत्र एस के विकास को इसमें बढ़ावा दिया गया है। यूपी की डिजिटल प्रगति का सर्किट, ग्रेटर नोएडा में उत्तर भारत के पहले hyper scale data centre Yotta D one का संचालन शुरू किया जा चुका है और हीरानंदानी ग्रुप की Yotta S T D S T T Adani Sify technology, N T T global और वेबवर्क्स जैसी कंपनियां राज्य को डेटा सेंटर के लिए एक अनुकूल गंतव्य के रूप में चिन्हित करती हैं। गौतम बुद्ध नगर भारत के पहले बड़े डेटा सेंटर हब के रूप में विकसित किया जा रहा है। नोएडा, मेरठ, लखनऊ, कानपुर, प्रयागराज में पांच S T P I park संचालित किए जा रहे हैं। एस टी पी आई का मतलब है software technology park of India. Software technology park Noida, Meerut, Lucknow, Kanpur, Prayagraj में न्यू सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क ये स्टैब्लिश की जाएंगी आगरा, वाराणसी, बरेली और गोरखपुर में। Lithium ion battery centre of excellence ये सीडैक नोएडा में विकसित किया जाएगा in collaboration with ministry of electronics and information technology. A I C T proposed on forty acres of land near Lucknow airport. A I C T बनेगा लखनऊ एयरपोर्ट के पास चालीस एकड़ की जगह पर। Plans to develop Kanpur as a drone and robotics manufacturing hotspot. Drone और रोबोटिक्स के मैन्युफैक्चरिंग हॉटस्पॉट के रूप में कानपुर डेवलप किया जाने वाला है, ऐसी योजना बनाई जा रही है। आईआईटी कानपुर जैसे प्रमुख संस्थानों की उपस्थिति का लाभ उठाया जा सकता है। उत्तर प्रदेश कुल, कुल सॉफ्टवेयर निर्यात के साथ देश में छठे स्थान पर है। Rank six in the country in terms of total software exports from S T P I registered. Presence of major IT sectors companies in Uttar Pradesh जैसे Paytm, TCS, HCL, Microsoft, M A S, M A Q, Adobe, Wipro, Infosys, ये सब। एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश में जो ऑपरेशनल हैं उनकी लेंथ दी हुई है। Yamuna expressway, Noida, greater Noida expressway, Agra Lucknow, Delhi Meerut, Purvanchal, Bundelkhand और एक्सप्रेसवे जो अंडर कंस्ट्रक्शन है उनके नाम दिए हुए हैं जो बन रहे हैं। Gorakhpur link expressway, Ganga expressway, Lucknow Kanpur, Ghaziabad Kanpur, Gorakhpur Siliguri, Delhi Saharanpur, Dehradun, Ghazipur Ballia, Manjhi Ghat. निर्यात मूल्य के हिसाब से यूपी के शीर्ष पांच जिले निर्यात मूल्य के हिसाब से 50% करीब गौतम बुद्ध नगर से आता है, फिर गाजियाबाद से, फिर मुरादाबाद से, फिर कानपुर नगर से, फिर अलीगढ़ से।
Study for civil services के सितंबर मंथ के उत्तर प्रदेश करंट अफेयर स्पेशल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सितंबर मंथ 2024 की करंट अफेयर वीडियो क्लास शुरू करने से पहले आपको बता दूं, UPPSC अपर प्रीलिम्स 2025 के लिए फ्रेश पेड बैच अभी शुरू हुआ है। study for civil services का टेलीग्राम में आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। 2024 की भी अब जो एग्जाम डेट है थोड़ी सी आगे बढ़ चुकी है, तो आपको 2024 का प्रीलिम्स का बैच ज्वाइन कर लेना चाहिए अगर आपकी कुछ प्रिपरेशन रह गई है। अगर आप अभी भी समय की तैयारी नहीं कर पाए प्रीलिम्स 2024 की, तो हमारे पेड बैच में आकर के पूरी तैयारी कर सकते हैं। ये भी आपका टेलीग्राम में चल रहा है। UPPSC 2024 का आर ओ आर ओ का प्रीलिम्स का पेड ग्रुप हमारा चल रहा है ऐप पर भी, study for civil services के ऐप पर भी और टेलीग्राम में भी चल रहा है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इन गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप मैसेज करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। भारत सरकार और विश्व बैंक के बीच जो समझौता हुआ है, इसमें जो राज्य शामिल हैं उसमें उत्तर प्रदेश भी शामिल है। विश्व बैंक भारत सरकार ने हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश में सात सौ इक्यासी किलोमीटर तक फैले green national highway corridor project के निर्माण के लिए करीब 500 मिलियन डॉलर के आ, आ, कह सकते हैं प्रोजेक्ट के लिए समझौता किया है government of India world bank ने, जिसमें किस किस राज्यों से गुजरेगा आपका green national highway corridor? Himachal Pradesh, Rajasthan, Uttar Pradesh और आंध्र प्रदेश। भारत सरकार और मध्य प्रदेश सरकार के बीच एक अनूठा समझौता हुआ है। आठ गीगावाट की सौर ऊर्जा उत्पादन क्षमता ये दोनों राज्य मिलकर के विकसित करना चाहते हैं। दो राज्य बिजली साझा करेंगे एक तरीके से नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं के माध्यम से। कुछ परियोजनाएं जो है मध्य प्रदेश में लगेगी, कुछ उत्तर प्रदेश में, और इस तरीके से दोनों राज्य आपस में नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं को सृजित करके बिजली एक दूसरे से शेयर करेंगे। पहली बार किसी दो राज्यों के बीच ऐसा साझा समझौता होने वाला है, जिसमें जॉइंटली जो है दो राज्य बिजली बनाएंगे रिन्यूएबल सोर्सेज के माध्यम से, जैसे सोलर पावर प्रोजेक्ट वगैरह लगा करके, और बिजली शेयर भी करेंगे। जैसे यहाँ पर जो प्रोजेक्ट के जो हेड हैं या फिर जो योजनाओं को देख रहे हैं श्रीवास्तव जी, उन्होंने बताया है कि संभावित तौर पर पहली परियोजना मध्य प्रदेश की मुरैना में लगेगी दो गीगावाट की। उसके बाद से इसको एक्सपेंड किया जाएगा और ऐसा कर सकते हैं कि पहले दो क्वार्टर में मध्य प्रदेश बिजली उपयोग करेगा, फिर बाद में छः महीने उत्तर प्रदेश राज्य बिजली उपयोग करेगा। इस तरह की करीब परियोजना है। तो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच ये रिन्यूएबल एनर्जी, पहली बात तो प्रोडक्शन और दूसरी बात शेयरिंग के लिए ये परियोजना है। नेपाल अकेडमी और बीएचयू के बीच समझौता हुआ है। भारत में नेपाली भाषा, साहित्य, संस्कृति और दर्शन के पारंपरिक अध्ययन के लिए दोनों ये अकेडमी यानी नेपाल अकेडमी और बीएचयू आपस में समझौता करते हुए आगे बढ़ेंगे नेपाली भाषा के साहित्य वगैरह के शोध के लिए। अपॉइंटमेंट सेक्शन में देख लेते हैं हम लोग। अपर्णा यादव चारू चौधरी ये उत्तर प्रदेश महिला आयोग में नई उपाध्यक्ष यानी वाइस चेयरपर्सन बनाई गई हैं। बबीता चौहान जो कि नई चेयरपर्सन बनाई गई हैं उत्तर प्रदेश राजकीय महिला आयोग की। नवनियुक्त अध्यक्ष और उपाध्यक्षों का कार्यकाल कितने वर्षों का होगा? एक वर्ष का होगा। इनका अपॉइंटमेंट कौन करता है? इनका अपॉइंटमेंट करता है गवर्नर ऑफ।
Uttar Pradesh, governor of Uttar Pradesh Shrimati Anandiben Patel है। तो इनका अपॉइंटमेंट जो है किसके द्वारा किया गया है? गवर्नर के द्वारा। बबीता चौहान जो कि आगरा से हैं, इनसे पहले अगर आपसे पूछें कि राजकीय महिला आयोग की मतलब अध्यक्ष कौन थी? बिमला बाथम थी, नोएडा से। अवार्ड्स एंड ऑनर्स के बारे में बात कर लें, राष्ट्रीय ई गवर्नेंस का गोल्ड पुरस्कार लैब मित्र इनिशिएटिव जो कि वाराणसी में शुरू किया गया था 2023 में, उसे मिला है। अगला पुरस्कार बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान 2022 की दो श्रेणियों में टॉप अचीवर का पुरस्कार इस उत्तर प्रदेश ने जीता है। एक्चुअली कई सारी कैटेगरीज हैं, ये बी आर ए पी 2022 में बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान में 2022 में कई सारी श्रेणियां हैं, उनमें से दो बिजनेस सेंट्रिक श्रेणियों में, दो बिजनेस सेंट्रिक और एक सिटीजन सेंट्रिक श्रेणी में पुरस्कार उत्तर प्रदेश ने जीता है। तो उत्तर प्रदेश को टॉप अचीवर श्रेणी में रखा गया था, दो बिजनेस सेंट्रिक और एक सिटीजन सेंट्रिक रिफॉर्म की श्रेणी में। सितंबर मंथ में टूरिज्म डे भी होता है, तो टूरिज्म डे के दिन जो हमारा यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म जो है ये पुरस्कार अनाउंस करता है। यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म और श्री जगदीप धनखड़ जो कि हमारे वाइस प्रेसिडेंट जी हैं, इन्होंने अवार्ड प्रस्तुत किए थे। तो पूरा महादेव विलेज जो बागपत में है उत्तर प्रदेश में, इसको हेरिटेज की कैटेगरी में बेस्ट टूरिज्म विलेज का अवार्ड मिला था इस साल। ये काफ़ी एक्सपेक्टेड है, आपके एग्जाम में पूछे जाने वाला है, ये ध्यान रखिएगा। पूरा महादेव विलेज ये कहाँ पे? बागपत में। इसको बेस्ट पर्यटन गांव, बेस्ट टूरिज्म टूरिज्म विलेज का पुरस्कार मिला है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की तरफ से। किस कैटेगरी में? हेरिटेज की कैटेगरी में। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण केंद्रीय पर्यावरण मंत्री श्री भूपेंद्र यादव, राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ने संयुक्त रूप से इसको अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु नील गगन दिवस के अवसर पर 7 सितंबर 2024 को जारी किया था। तो इसमें जो आ, कह सकते हैं रैंकिंग आई है उसमें उत्तर प्रदेश का काफ़ी अच्छा कह सकते हैं स्थान रहा है, क्योंकि जो श्रेणियां हैं, श्रेणी ए नंबर एक यानी 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले जो यूएलबी यानी शहर हैं उसमें तीसरा स्थान मिला है उत्तर प्रदेश को। टॉप फाइव में थर्ड नंबर पर आगरा है उत्तर प्रदेश का शहर, दस लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों की श्रेणी में। श्रेणी नंबर दो तीन लाख से लेकर दस लाख, दस लाख से कम, तीन लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों की श्रेणी में पहला स्थान फिरोजाबाद को मिला है और तीसरा स्थान मिला है झांसी को। तीसरी कैटेगरी है cities with population less than three lakh, यानी तीन लाख से कम जनसंख्या वाले शहरों की श्रेणी में प्रथम स्थान पर रायबरेली रहा है उत्तर प्रदेश का शहर, फर्स्ट प्लेस। ठीक है, तो ये ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद आ जाते हैं हम लोग ऑबिचुरी सेक्शन में। अजीता श्रीवास्तव फेमस कजरी गायिका उत्तर प्रदेश की नहीं रही। अब जल्दी से कमेंट करके बताइए कि किस रीजन में जो है कजरी परफॉर्म किया जाता है उत्तर प्रदेश में, कमेंट करके आप बता सकते हैं। जल्दी से कमेंट करके बताइए कि कजरी उत्तर प्रदेश के किस रीजन में परफॉर्म किया जाने वाला यहाँ पर फोक सॉन्ग या फोक डांस है, क्या है कजरी।
ज़्यादा कोई स्कीम्स वगैरह तो आए नहीं। ऑपरेशन भेड़िया एक काफ़ी चर्चा में रहा था। उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले के महसी तहसील में कई भेड़िए जो है हमला कर रहे थे और ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कन्फ्लिक्ट अपने चरण पर पहुंच गया था। कई सारे विलेजर्स की मौत हुई थी, दस से अधिक लोगों की मौत हुई थी और चौंतीस से अधिक लोगों को भेड़ियों के झुंड ने घायल किया था। तो सरकार ने ऑपरेशन भेड़िया लॉन्च किया था एक तरीके से, ठीक है। तो इस ऑपरेशन के अंतर्गत हमलों के लिए जिम्मेदार जो भेड़िए थे उनको, उनके झुंड को पकड़ना और आदमखोर भेड़ियों को देखते ही गोली मारने की अनुमति सरकार ने दे दी थी। और भेड़ियों को पता लगाने के लिए, उन पर नज़र रखने के लिए ड्रोन कैमरे वगैरह का और थर्मल ड्रोन मैपिंग वगैरह का इस्तेमाल किया गया था, क्योंकि भेड़िए मान नहीं रहे थे, लगातार जो है आदमखोर हो रहे थे और लोगों पर हमला कर रहे थे। तो अगर आपसे पूछे ऑपरेशन भेड़िया कहाँ पर चला गया था, बहराइच उत्तर प्रदेश में। इसके बाद आ जाते हैं हम लोग वाराणसी में स्वच्छ नदियों पर स्मार्ट प्रयोगशाला परियोजना ये लॉन्च की गई है। भारत सरकार के अंतर्गत जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी I T और डेनमार्क सरकार के बीच छोटी नदियों के पुनरुद्धार के लिए समझौता हुआ है। और इस स्मार्ट लैब जो है क्लीन रिवर्स पर जो बनाया जा रहा है, इसका उद्देश्य कि जो छोटी नदियां हैं उसका विकास करना। तो सबसे पहले किस नदी को टारगेट किया गया, वरुणा रिवर को, to restore the Varuna river using sustainable measures. Road to school project ये उत्तर प्रदेश सरकार से प्रेरित होकर के कुछ प्राइवेट एंटिटीज ने लॉन्च किया है। वो प्राइवेट एंटिटीज कौन से हैं? Ashok Leyland limited of Hinduja group and learning learning link foundation. इनका इनिशिएटिव ये है कि ओवरऑल जो स्कूल्स हैं उनका डेवलपमेंट करना इस तरीके से जिससे स्टूडेंट्स परफॉर्मेंस इंक्रीज हो सके, जो स्कूल ड्रॉप आउट्स हैं उनकी संख्या कम की जा सके और कुछ ऐसे मेजरेबल पैरामीटर्स डेवलप किए जाएं जिससे स्कूल डेवलपमेंट या फिर ओवरऑल लर्निंग डेवलपमेंट चिल्ड्रन का कैसा हो रहा है प्राइमरी और अपर प्राइमरी लेवल पर, इसको चेक करने के लिए। अठहत्तर काउंसिल स्कूल जो है परिषदीय विद्यालय, उनको यहाँ पर चुना गया है। कहाँ पे? गोरखपुर में। तो गोरखपुर में इसकी शुरुआत की गई है रोड टू स्कूल इनिशिएटिव की। अब इसमें अशोक लेलैंड वगैरह इन्वॉल्व है तो कुछ ऐसा नहीं सोचिएगा कि मतलब जिस रास्ते पर स्कूल है वहाँ पर रोड बनाने वाला प्रोजेक्ट है, ऐसा कुछ नहीं है। तो स्कूल्स का ओवरऑल डेवलपमेंट करने का ये प्रोजेक्ट है और लर्निंग आउटकम्स जो स्टूडेंट्स की हैं परिषदीय विद्यालयों में उसको इम्प्रूव करने का यहाँ पर ऑब्जेक्टिव है। मुख्यमंत्री टूरिज्म फेलोशिप प्रोग्राम उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू किया है। इसके अंतर्गत चालीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे हर मंथ सिलेक्टेड रिसर्चर्स को एक साल के लिए, जिससे वो क्या काम करेंगे, वो ये जा कर के स्टडी करेंगे अदर state में और ओवरऑल ये देखेंगे कि सेंट्रल गवर्नमेंट की कौन कौन सी ऐसी स्कीम्स चल रही हैं जो टूरिज्म की बेस्ट प्रैक्टिसेस को लेकर अच्छी हैं, उनका स्टडी करने के लिए और जो है अदर स्टेट्स की बेस्ट प्रैक्टिसेस को स्टडी करने के लिए ये ग्रांट जो है चालीस हज़ार रुपये पर मंथ एक साल के लिए कुछ रिसर्चर्स को मुख्यमंत्री टूरिज्म फेलोशिप प्रोग्राम के अंतर्गत उत्तर प्रदेश सरकार देगी। तो आप सोच रहे होंगे इसका उद्देश्य क्या है, दूसरे स्टेट्स में जा करके वहाँ की टूरिज्म बेस्ट प्रैक्टिसेस को समझने से क्या होगा। तो अदर स्टेट्स में जा करके अगर यहाँ के रिसर्चर्स समझ करके आएंगे कि क्या बेस्ट प्रैक्टिसेस फॉलो की जा रही हैं, तो उन प्रैक्टिसेस को उत्तर प्रदेश सरकार भी अपनी अपकमिंग टूरिज्म पॉलिसी में इम्प्लीमेंट कर सकती है। इसके लिए रिसर्चर्स को प्रमोट किया जा रहा है कुल मिलाकर के।
स्पोर्ट्स करंट अफेयर में देखें तो चौदहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप जो हुई थी, इसमें विजेता हॉकी पंजाब रहा था और उप विजेता हॉकी उत्तर प्रदेश रहा था। सिर्फ इस वजह से ये करंट अफेयर जरूरी है। इसमें उप विजेता हॉकी उत्तर प्रदेश की टीम रही थी। पंद्रहवां वर्ल्ड फायर फाइटर्स गेम्स, ये कहाँ पर इसका आयोजन हुआ था? ओलंबर्ग, डेनमार्क में, ओलंबर्ग में हुआ था। प्रयागराज के मुख्य आरक्षी चालक धर्मेंद्र प्रताप सिंह ने 100 मीटर की रेस में, 200 मीटर की रेस में रजत पदक और 400 मीटर और 1000 मीटर रिले में स्वर्ण पदक सहित चार पदक इन लोग इन्होंने जीते। ठीक है, तो इन लोग इन्होंने जो है चार पदक जीते कुल मिला करके, दो गोल्ड दो सिल्वर मेडल। किसने? ये प्रयागराज के मुख्य आरक्षी ड्राइवर कांस्टेबल धर्मेंद्र प्रताप सिंह ने। समिट कॉन्फ्रेंसेस या जो फेस्टिवल्स हुए थे, आर्म्ड फोर्सेस फेस्टिवल ये हुआ था लखनऊ उत्तर प्रदेश में। तीन दिवसीय आर्म्ड फोर्सेस फेस्टिवल ये हुआ था तीन सितंबर 2024 से, ये तीन से पाँच सितंबर के बीच हुआ था। योगी आदित्यनाथ जी ने इनॉग्रेट किया था three day armed forces festival on third September 2024। नवा कोरिया अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला, ninth Korea international tourism fair, ये सियोल साउथ कोरिया में हुआ था। भारतीय दूतावास सियोल और उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया गया था नवा कोरिया अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला। इसका आयोजन 19 से 22 जुलाई तक सियोल के इल्सान में किया गया था। तो कोरिया के फेस्टिवल में उत्तर प्रदेश सरकार की भागीदारी थी, इस वजह से ये जरूरी है, इसको ध्यान रखिएगा। पहला संयुक्त ज्वाइंट कमांडर सम्मेलन ये लखनऊ उत्तर प्रदेश में हुआ था। श्री राजनाथ सिंह जी की अध्यक्षता में तीनों सेनाओं का पहला कमांडर सम्मेलन 4 सितंबर 2024 को लखनऊ में आयोजित किया गया था। इसका जो थीम था सशक्त और सुरक्षित भारत ट्रांसफॉर्मिंग आर्म्ड फोर्सेस, ये थीम थी। दूसरा उत्तर प्रदेश का इंटरनेशनल ट्रेड शो ये India expo mart greater Noida में हुआ था 25 से 29 सितंबर के बीच। इसका इनॉग्रेशन किसने किया था? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने। पिछली बार राष्ट्रपति जी ने इसका उद्घाटन किया था पहले इंटरनेशनल ट्रेड शो का, और इस बार वाले का वाइस प्रेसिडेंट जी ने किया है, ध्यान रखिएगा। सेमिकॉन इंडिया 2024 प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 11 सितंबर 2024 को उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा स्थित इंडिया एक्सपो मार्ट में सेमिकॉन इंडिया 2024 का उद्घाटन किया था। सेमिकॉन इंडिया का आयोजन 11 से 13 सितंबर तक किया गया था। उसके बाद सेमिका सेमिकॉन इंडिया एक्सपो भी हुआ था 13 से 15 सितंबर के बीच। इस, इसकी थीम थी शेपिंग द सेमीकंडक्टर फ्यूचर. अब इसमें सिर्फ दो चीज़ें जरूरी हो जाती है, एक तो वेन्यू यानी कि नोएडा में, और दूसरा किसने उद्घाटन किया, इसमें योगी आदित्यनाथ जी आपको दे सकते हैं ऑप्शन में, या फिर प्रेसिडेंट जी का नाम दे सकते हैं, तो वो नहीं लगाना है आपको। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था। क्लीन एयर प्रोग्रेस रिपोर्ट आई थी central pollution control board CPCB की। इसमें कहा गया था कि कुछ ऐसे शहर हैं जिन्होंने इंप्रूवमेंट की अपनी एयर क्वालिटी में, जैसे धनबाद झारखंड ने, वाराणसी उत्तर प्रदेश से, बरेली उत्तर प्रदेश से, फिरोजाबाद उत्तर प्रदेश से, कुछ ऐसे सिटीज़ हैं और देहरादून, जिसमें करीब आपको इतने परसेंटेज की पीएम स्तर में गिरावट देखी गई है, यानी कि पार्टिकुलेट मैटर यहाँ पे कम हुआ है, एयर क्वालिटी इंप्रूव हुई है।
Ease of doing business reform ranking 2024 की अगर हम बात करें तो union ministry of commerce and industries की तरफ से इसको जारी किया गया था। Ease of doing business reform ranking में उत्तर प्रदेश को छठवां स्थान मिला है, ध्यान रखिएगा। Ease of doing business reform ranking में छठवां स्थान मिला है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं है, ease of ease of doing business reform ranking में उत्तर प्रदेश को कौन सा स्थान मिला है? छठवां। Ease of doing business reform की जो रैंकिंग है इसमें फर्स्ट पर है केरल, ठीक है, और सेकंड पर आंध्र प्रदेश है, थर्ड पर गुजरात है, फोर्थ पर राजस्थान, फिर त्रिपुरा, फिर उत्तर प्रदेश। और यहाँ पर जो है जो नंबर लिखा हुआ है क्या डिनोट कर रहा है कि कितने रिफॉर्म, मतलब कितने कैटेगरीज में रिफॉर्म अचीव किया। जैसे उत्तर प्रदेश ने तीन कैटेगरीज में, हमने आपको बताया कि दो बिजनेस सेंट्रिक और एक सिटीजन सेंट्रिक रिफॉर्म को हंड्रेड परसेंट इम्प्लीमेंट किया है। ऐसे ही नौ टाइप के रिफॉर्म्स को केरल ने इम्प्लीमेंट किया है, तो ये फर्स्ट पर है, फिर आंध्र प्रदेश, फिर गुजरात, फिर राजस्थान, फिर त्रिपुरा, फिर उत्तर प्रदेश। एनआईआरएफ की जो इंडिया रैंकिंग्स आती है, जो पहले एचआरडी मिनिस्ट्री हुआ करती थी उसने शुरू किया था, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से आती है। इसमें कुल मिलाकर जो इंस्टीट्यूट्स हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, उनको रैंक किया जाता है। जैसे ओवरऑल कैटेगरी में उत्तर प्रदेश का संस्थान जो शामिल है वो है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर, यानी आईआईटी कानपुर को फिफ्थ स्थान दिया गया है ओवरऑल इंस्टीट्यूट्स के रैंकिंग में। फिर विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी रैंकिंग में बीएचयू यहाँ पे फिफ्थ पर है, AMU Aligarh Muslim university eighth पर है। नव प्रवर्तन संस्थान श्रेणी में उत्तर प्रदेश का संस्थान जो शामिल है आईआईटी कानपुर, इंजीनियरिंग संस्थान की श्रेणी में आईआईटी कानपुर फोर्थ पर है और आईआईटी बीएचयू ये ये टेंथ पे है। मैनेजमेंट संस्थान की श्रेणी में आईआईएम लखनऊ ये सेवन्थ पर, और कृषि और संबद्ध श्रेणी में शामिल उत्तर प्रदेश के संस्थान में बीएचयू फोर्थ पर और फिफ्थ पर है भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान इज्जत नगर बरेली। तो ये आप ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद भारतीय राज्यों के सापेक्ष आर्थिक प्रदर्शन उन्नीस सौ साठ इकसठ से उन्नीस दो हज़ार तेईस चौबीस तक का रिलेटिव इकोनॉमिक परफॉर्मेंस स्टैट्स आया था। काफ़ी एक ज़रूरी स्टैट है, मेंस में आप जरूर इसको मेंशन कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश का शेयर जो है कंट्री की जीडीपी में डिक्लाइन हुआ है, ये उन्नीस सौ इक्यानवे में करीब हुआ करता था बारह दशमलव छः परसेंट, अब रह गया है नौ दशमलव पाँच परसेंट। लेकिन ये भी बात है कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड एक ही राज्य हुआ करते थे उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है, लेकिन अब जो है कितना रह गया nine point five percent. Atrocities against scheduled caste report जो आई 2022 में अनुसूचित जातियों के लिए कानून के तहत दर्ज किए गए इक्यावन हज़ार छः सौ छप्पन मामलों में से उत्तर प्रदेश से बावन हज़ार दो सौ सत्तासी मामले दर्ज किए गए थे। दलितों पर अत्याचार सबसे दलितों दलितों पर अत्याचार के मामले जो सबसे अधिक रजिस्टर होते हैं उसमें उत्तर प्रदेश फर्स्ट पर है। फिर हुरून इंडिया अंडर थर्टी फाइव की जो लिस्ट आई है इसमें पहली इसमें उत्तर प्रदेश के भी कई उद्यमी शामिल हैं। उत्तर प्रदेश से 12 युवा उद्यमियों को हुरून इंडिया अंडर 35 की सूची में जगह मिली है। नोएडा, गाजियाबाद, अमेठी, बरेली, कानपुर, लखनऊ, आगरा के उद्यमी इसमें शामिल किए गए हैं। फिर आ जाते हैं हम लोग एमसीक्यू सेक्शन पे। एमसीक्यू में उत्तर प्रदेश में 18 जून 2001 को किसान मित्र योजना शुरू की गई थी, ये सही है। इसके बाद convention of revolutionary young man, ये कहाँ पे हुआ था, हिस्ट्री का क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में जो है हम ये इसकी वर्षगांठ करीब सौवीं मना रहे होंगे। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की गई थी, ये सही है। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन जो है ये दिल्ली में बना था। एच एस आर ए की अगर हम बात करें, लेकिन अगर आपसे बात करें कि H R A Hindustan Republican Association या फिर हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी, इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? कानपुर में। The Uttar Pradesh government announced uh, plans to build 18 football stadiums to promote sports on uh, 2nd September 2024. Yogi Adityanath ji ने अनाउंस किया था कि 18 फुटबॉल स्टेडियम्स ओवरऑल state में बनाएंगे, ये सही है। हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? आंसर यहाँ पर हो जाएगा C, all of the above correct, C यहाँ पर करेक्ट है। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में 5000 आबादी वाले प्रत्येक ग्राम को आदर्श सौर ग्राम के रूप में विकसित किया जाएगा? उत्तर प्रदेश की पहली सोलर सिटी जो है अयोध्या बनेगी। अयोध्या के अंतर्गत आने वाले जितने भी गांव हैं जिनकी आबादी 5000 से अधिक है, उनको आदर्श सौर गांव यानी कि आइडियल सोलर विलेज के रूप में डेवलप किया जाएगा, ये सही है। इसके बाद उत्तर प्रदेश ने सुरक्षित डेटा भंडारण के लिए कितने रुपए के निवेश का लक्ष्य रखा है? सिक्योर डेटा स्टोरेज के लिए 30,000 करोड़ रुपए का निवेश यहाँ पे किया जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। और ये कहाँ पे डेटा स्टोरेज सेंटर डेवलप किए जाएंगे? नोएडा में। हीरानंदानी ग्रुप है, अडानी ग्रुप है और भी विदेशी एजेंसीज हैं, वो यहाँ पर आप पैसा लगाएंगे, इन्वेस्ट करेंगे डेटा स्टोरेज का जो यहाँ पे पूरा सिस्टम बना रहा है उत्तर प्रदेश नोएडा में, वहाँ पे। निम्नलिखित में से 7 सितंबर 2024 को गोरखपुर में पूर्वी पूर्वी उत्तर प्रदेश के पहली सैनिक स्कूल का उद्घाटन किसने किया था? गोरखपुर के सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया था वाइस प्रेसिडेंट जी ने, श्री जगदीप धनखड़ ने। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। उसके बाद उत्तर प्रदेश एग्रीटेक नीति 2024 के बारे में कौन सा कथन सही है? 2 जुलाई 2024 को कृषि डिजिटल सेवाओं के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए, कृषि को बेहतर बनाने के लिए उत्तर प्रदेश एग्रीटेक नीति 2024 को अनुमोदित किया गया, सही। This policy will be effective from the year 2024-25. Its area of operation will be entire Uttar Pradesh, सही। और एक्सपेंडिचर ऑफ करीब 45 करोड़ ये होगा, ठीक है, सात साल के लिए, ये गलत है। इसका जो पाँच वर्ष के लिए इम्प्लीमेंटेशन होना है, इक्कीस दशमलव छः पाँच करोड़ रुपए यहाँ पर खर्च किए जाने हैं, जैसे एक्सप्लेनेशन में गिवन है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? Only one and two correct, A यहाँ पे करेक्ट है, ओनली वन एंड टू। छब्बीस अगस्त 2024 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहाँ पर राष्ट्रवीर दुर्गादास राठौड़ की प्रतिमा का अनावरण किया था? दुर्गादास राठौड़ जी की प्रतिमा का अनावरण जो है ये किया गया था आगरा में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, आगरा। दुर्गादास राठौड़ जी जो है किस कह सकते हैं मिडवल काल के राजवंश से संबंधित है? मारवाड़ से, मारवाड़। दुर्गादास राठौड़ जो है किसके समकालीन है? औरंगजेब के, औरंगजेब। इसके बाद on six September 2024 doctor Jitendra Singh approved the establishment of new fund ITBI यानी इंक्लूसिव टेक्नोलॉजी बिजनेस इंक्यूबेटर का जो दर्जा दिया जाता है, ये कई सारे अभी आठ नए इंस्टीट्यूट्स को दिया गया है निधि प्रोजेक्ट के अंतर्गत। Department of science and technology करीब तीन वर्ष के लिए प्रमोट करता है।
टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स को, उसमें से उत्तर प्रदेश के किस टेक्निकल इंस्टीट्यूट को शामिल किया गया है? तो इस बार एक प्राइवेट कॉलेज को शामिल किया गया है, Pranveer Singh institute of technology PSIT Kanpur को। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। जो जिन भी इंस्टीट्यूट्स को इंक्लूसिव टेक्नोलॉजी बिजनेस इंक्यूबेटर का दर्जा मिल जाता है तीन वर्ष के लिए departments of science and technology इनमें बिजनेस इंक्यूबेशन को सपोर्ट करता है। यानी कुल मिलाकर यह है कि टेक्नोलॉजी को किस तरीके से बिजनेस से जोड़ सकते हैं और कैसे जो लोग कोर्स वगैरह कर रहे हैं उनको रोजगार कैसे मिल सकता है कुल मिलाकर के। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने 6 सितंबर को कहाँ पर गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र, जटायु गिद्ध प्रजनन और संरक्षण केंद्र का जो है उद्घाटन किया था। इसका उद्घाटन उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? गोरखपुर फॉरेस्ट डिवीजन के अंतर्गत महाराजगंज डिस्ट्रिक्ट में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। जटायु जो है वल्चर कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर कहाँ पे स्टैब्लिश किया गया है? महाराजगंज डिस्ट्रिक्ट में। ये Campierganj range of Gorakhpur forest division में आता है। इसको वर्ल्ड्स फर्स्ट कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर कहा जा रहा है एशियन किंग वल्चर या फिर रेड हेडेड वल्चर स्पीशी के लिए। Jatayu conservation and breeding centre in Maharajganj in collaboration with the Bombay Natural History Society. Bombay Natural History Society के सहयोग से इसको स्टैब्लिश किया गया है। इसके बाद आ जाते हैं उत्तर प्रदेश की पशुधन कुक्कुट पशुधन कुक्कुट और मत्स्य आहार नीति के बारे में कौन सा कथन गलत है? On July 2nd, 2024, Uttar Pradesh Cabinet has had approved the uh, proposal to implement the livestock, poultry and fish uh, feed policy. और 2024-2029 तक इसको लागू किया जाएगा। इसका कुल मिलाकर उद्देश्य ये है lack of concentrated feed in livestock, इसको एड्रेस करना, ठीक है। और जो और रिस्क जो, जो है न्यूट्रिशन की कमी से जो उत्पन्न होते हैं फिश फीड में, उसको एड्रेस करना, ये सब उद्देश्य है। फिश फीड में बैलेंस डाइट को प्रमोट करना है। The policy can be revised as per needs after evaluation every five year. तो अभी तो पाँच साल के लिए इसको लागू किया गया 2024 से 2029 के लिए livestock poultry and fish feed policy. आगे इसको चेंज भी किया जा सकता है, ये सही है। आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा D, none of the above correct. केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम के अंतर्गत उत्तर प्रदेश में कितने नए औद्योगिक शहरों को मंजूरी प्रदान की है? बारह नए औद्योगिक शहर जो बनने वाले हैं, industrial cities, national industrial corridor development programme के अंतर्गत, उसमें उत्तर प्रदेश के कौन से जिलों का विकास किया जाने वाला है? तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश के दो सिटीज़ जो हैं ये डेवलप की जाएंगे, आगरा में और एक प्रयागराज में। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा दो, आगरा एंड प्रयागराज में industrial city development corridor project के अंतर्गत इंडस्ट्रियल सिटी बनाए जाने वाले हैं। उत्तर प्रदेश का पहला सेमीकंडक्टर पार्क किस जिले में स्थापित होगा? तो इसमें कोई शक ही नहीं होना चाहिए, आपको हर हाल में लगाना है कि कहाँ पे बनेगा। ग्रेटर नोएडा में बनेगा, सेक्टर 28 और सेक्टर 10 में Yamuna expressway industrial development authority के सहयोग से ये बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार वाराणसी के किस विश्वविद्यालय के मुख्य भवन में एक वैदिक थ्री डी संग्रहालय स्थापित कराएगी?
वाराणसी के संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय के कैंपस में थ्री डी वैदिक म्यूजियम जो है ये डेवलप किया जाएगा। इसमें 16 संस्कारों, चौ-, 64 प्रकार की कलाओं को, चौ-, 18 विद्या स्थलों को ये दिखाया जाएगा थ्री डी म्यूजियम में, ठीक है। और उसके बाद आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री ने बुलंदशहर में सामाजिक अधिकारिता शिविर का उद्घाटन किया था 17 सितंबर को बुलंदशहर में, सही। उसके बाद उत्तर प्रदेश के सीएम जी ने अनाउंस किया था कि जल्द ही कई सारे अटल रेजिडेंशियल स्कूल्स और भी खुलेंगे उत्तर प्रदेश में अनप्रिविलेज स्टूडेंट्स को एजुकेट करने के लिए, सही। The central government operationalized four major projects worth rupees 920 crore in Uttar Pradesh and Bihar under Namami Gange project. तो चार मेजर प्रोजेक्ट बिहार और उत्तर प्रदेश को मिले नमामि गंगे के अंतर्गत, ये भी सही। आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा D, all of the above correct, D यहाँ पर सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में कुल मिलाकर 2000 अटल रेजिडेंशियल स्कूल और खुलने हैं। नमामि गंगे प्रोजेक्ट के अंतर्गत मिर्जापुर और गाजीपुर में जो है, अ, डाइवर्जन और सीवेज ट्रीटमेंट वर्क यहाँ पे शुरू होगा। बरेली में भी, मतलब मिर्जापुर और गाजीपुर में तो होगा ही, बरेली में भी ये नमामि गंगे प्रोजेक्ट के अंतर्गत कार्य होगा। उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने अभी हाल में न्यू डिजिटल मीडिया पॉलिसी 2024 लागू की है। काफ़ी चर्चा का विषय बनी रही थी क्योंकि इसमें ये कहा गया डिजिटल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स जो यूट्यूब में, फेसबुक में, अ, अ, जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, ये 8 लाख रुपए पर मंथ तक कमा सकते हैं उत्तर प्रदेश सरकार की अचीवमेंट्स के वीडियोस बना करके और प्रमोशंस कर करके। Promotion of achievements of government से डेवलपमेंट वर्क्स एंड स्कीम्स अगर कोई करता है तो 8 लाख रुपए तक कमा सकता है, और अगर कोई डिफेम करने की कोशिश करता है तो उसको सजा का प्रावधान भी यहाँ पे किया गया है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? करेक्ट है, both one and two correct है, सी। उत्तर प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश के किन दो जिलों के बीच नए औद्योगिक शहर विकसित करने की योजना बनाई है? जो बीडा इसको कहा जाएगा, बीडा सिटी नोएडा की तर्ज पर बनेगा। ये किसके, अ, कहाँ पे बनना है? झांसी और कानपुर के बीच ये बनना है industrial city, option number B यहाँ पर सही है। वैसे तो ये एकमात्र प्रोजेक्ट नहीं है, 32 ऐसे इंडस्ट्रियल सिटी जो है उत्तर प्रदेश, अ, सरकार ने लॉन्ग टर्म में प्लान किए हुए हैं। 32 इंडस्ट्रियल सिटी कहाँ बनेंगे? जो 5 एक्सप्रेसवे बन रहे हैं उसके आसपास बनेंगे, 5 एक्सप्रेसवे के आसपास ऐसे 32 इंडस्ट्रियल सिटी जो है बनने हैं। पुराने वाहनों को कबाड़ स्क्रैप में बदलने में उत्तर प्रदेश को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? उत्तर प्रदेश की वाहन स्क्रैप नीति के तहत कुल 31 जुलाई 2024 तक 18,848 वाहन जो है स्क्रैप किए जा चुके हैं। ज़्यादातर अभी इसमें सरकारी वाहन है, निजी वाहन कम है, और स्क्रैप करने के मामले में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है, ठीक है। और सेकंड पर कौन है? सेकंड पर, अ, हरियाणा है और, अ, जो है तीसरे पर गुजरात है। तो पहले, पहले स्थान पर है यहाँ पर, अ, उत्तर प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? उत्तर प्रदेश, अ, के सोनभद्र पुलिस लाइन को अंतर्राष्ट्रीय, अ, आईएसओ प्रमाणन प्राप्त हुआ है अपने सर्विसेज के लिए। सोनभद्र पुलिस लाइन को आईएसओ सर्टिफिकेशन भी मिला है। Swadeshi airbags have been, uh, developed for the soldiers during avalanches, uh, were, uh, launched by F-, uh, Foritero India Private Limited company of Noida. Foritero India Private Limited जो कंपनी नोएडा की है, इसने हमारे सैनिकों के लिए एवलांचेस के दौरान जो, अ, जंप करते हैं उसमें जो एयरबैग्स का यूज़ होता है वो बनाए हैं।
ये सही है, ये भी कथन। और तीसरा कथन है कि the chief minister of Uttar Pradesh inaugurated North India first floating restaurant in Gorakhpur district. North India का पहला तैरता हुआ रेस्टोरेंट इसका उद्घाटन किया है योगी आदित्यनाथ जी ने। ये कथन भी सही है, तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा C, none of the above यहाँ पे सही हो जाएगा, सी यहाँ पे सही है, उपर्युक्त में से कोई भी इनकरेक्ट नहीं है। इसके बाद उत्तर प्रदेश में वैश्विक प्रौद्योगिकी केंद्र विकसित करने के लिए कितने शहरों को चुना गया है? तो वैश्विक प्रौद्योगिकी केंद्र के रूप में नोएडा, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी और प्रयागराज को चुना गया है। Noida, Lucknow, Kanpur, Varanasi, Prayagraj are selected to develop to be developed as global technology hub in Uttar Pradesh. ये पांच शहर जो है ग्लोबल टेक्नोलॉजी हब बनेंगे उत्तर प्रदेश के। डी यहाँ पे सही है। केंद्र सरकार अब युवाओं को सेना और पुलिस में भर्ती की निःशुल्क तैयारी के लिए उत्तर प्रदेश के किस जिले में पहला स्किल test सेंटर स्थापित करने वाली है? तो युवाओं को सेना और पुलिस भर्ती की निःशुल्क तैयारी कराने के लिए पहला स्किल test सेंटर उत्तर प्रदेश में डेवलप किया जाएगा। कहाँ पे? बागपत में। बागपत के छपरौली में पहला दक्षता परीक्षण केंद्र बनाया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? भारतीय नौसेना के लिए स्टेबलाइज्ड रिमोट कंट्रोल गन का निर्माण रक्षा मंत्रालय के डीपीएसयू कानपुर स्थित advanced weapons and equipments India limited में हो रहा है। ये सही है। स्टेबलाइज्ड रिमोट कंट्रोल गन यहाँ पे बनाई जा रही है कानपुर में, ये सही है। फ्रेंच एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर कंपनी जो डसाल्ट एविएशन है, इसने अनाउंस किया है कि एक अपना यूनिट जो है डसाल्ट एविएशन एमआरओ इंडिया कहाँ पे सेटअप करेंगे? नोएडा में। ये भी सही है। Ministry of civil aviation central government ने एनओसी अभी ग्रांट की है उत्तर प्रदेश की एक एयरलाइन को, उत्तर प्रदेश की एक प्राइवेट एयरलाइन शंख एयर। शंख एयर को तीन साल का यहाँ पे एनओसी मिल चुका है उड्डयन मंत्रालय की तरफ से, और जल्दी ऑपरेशन यहाँ पे शुरू हो सकता है। जो शंख एयर है इसका जो कह सकते हैं हब कहाँ बनेगा? नोएडा और लखनऊ में, और उत्तर प्रदेश के विभिन्न एरियाज में ये एयर सर्विसेज प्रदान करेगी शंख एयर। शंख एयर का जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पे होगा? नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जेवर में। हालांकि इसका एक हब जो है लखनऊ में भी बनेगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में एयर सर्विसेज से प्रदान करेगी शंख एयर, ध्यान रखिएगा। ये उत्तर प्रदेश की पहली जो है शेड्यूल्ड एयरलाइंस है, first scheduled airline of Uttar Pradesh. Uttar Pradesh सरकार ने फलों और सब्जियों के उत्पादन को बढ़ाने के लिए कितने जिलों में हाईटेक नर्सरी स्थापित करने की घोषणा की है? तिहत्तर स्थानों में स्टैब्लिश किया जाएगा, दो स्थानों में नहीं किया जाएगा। नोएडा और गाजियाबाद को छोड़ करके सभी तिहत्तर जिलों में हाईटेक नर्सरी जो है बनाई जाएंगी, पौधशाला। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही? उत्तर प्रदेश के कृषि मंत्री ने अभी अनाउंस किया है कि बीज उत्पादन पर आत्मनिर्भर बनने के लिए पांच सीड पार्क जो है स्थापित किए जाएंगे प्रदेश में। सही। Researchers at Indian Institute of Technology Kanpur created electrodes from sugar cane peel. गन्ने के खोल से या खोई से जो है एक इलेक्ट्रोड अभी बनाया आईआईटी कानपुर के रिसर्चर्स ने। Uttar Pradesh government announced of setting up 1000 global capacity centres in Uttar Pradesh. Global capacity centre Uttar Pradesh में करीब एक हज़ार बनाए जाएंगे। ये भी करेक्ट है। आंसर हमारा हो जाएगा डी। सारे कथन यहाँ पर सही हैं, डी।
उत्तर प्रदेश में कितने जिलों में डिफेंस नोड में डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर स्थापित किए जाएंगे? In how many districts of Uttar Pradesh will the defence industrial corridor of defence node will be established? तो कहाँ बनाए जाने वाले? आगरा में, अलीगढ़, लखनऊ, कानपुर, चित्रकूट और झांसी में बनाए जाएंगे। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा सिक्स, सी यहाँ पे सही है, सिक्स। उत्तर प्रदेश के किसने कितने जिलों में सार्वजनिक निजी सहभागिता मॉडल पर यानी पीपीपी मॉडल पर सैनिक स्कूल खोले जाएंगे? तो जिलों का नाम लिखा हुआ है। कुल मिलाकर सोलह जिलों में पीपीपी मॉडल पर सैनिक स्कूल बनाए जाएंगे। अभी आपको हमने जैसे बताया गोरखपुर में भी उद्घाटन हुआ था। उसके अलावा मैनपुरी और लखनऊ में ही केवल सैनिक स्कूल है गोरखपुर के अलावा। तो सोलह जिलों में और बनाए जाएंगे सार्वजनिक निजी भागीदारी की मदद से, क्योंकि पीपीपी मॉडल में जल्दी काम होता है। तो सोलह जिलों में पीपीपी मॉडल पर आधारित सैनिक स्कूल डेवलप किए जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा उत्पादन में देश में पांचवें स्थान पर है, ये सही है। और on the lines of war memorial of museum, war memorial museum New Delhi, war museum will be built in Moradabad Uttar Pradesh by Moradabad municipal corporation. Moradabad municipal corporation के द्वारा एक वॉर मेमोरियल बनाया जाएगा उत्तर प्रदेश में भी, ये सही है। हमारा क्या आंसर हो जाएगा? हमारा आंसर इसमें हो जाएगा both one and two correct, C, C यहाँ पे सही है। सौर ऊर्जा उत्पादन की प्राकृतिक संभावना वैसे कहाँ पे है ज़्यादा? राजस्थान, गुजरात, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश में। उसके अलावा उत्तर प्रदेश जो है पांचवें स्थान पर है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? उत्तर प्रदेश के अमेठी जिले के ग्यासपुर गांव की नमो ड्रोन दीदी अंजना यादव ने पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस को स्वतंत्रता दिवस के ध्वजारोहण में भाग लिया था, ये सही। और योगी आदित्यनाथ जी ने सत्तर मेगावाट का सोलर पावर प्लांट अभी अवाडा ग्रुप के साथ मिलकर जो बना बनाया जा रहा है उत्तर प्रदेश में, बांदा डिस्ट्रिक्ट में इसका इनॉग्रेशन किया था, सही। और Uttar Pradesh rank second after Madhya Pradesh in the number of candidates for PM Vishwakarma Yojana, तो ये भी करेक्ट है। उसके बाद हमसे पूछा है कि the Uttar Pradesh government has set a target to double maize production by two thousand twenty, two thousand thirty, दो हज़ार तीस तक क्या मेज प्रोडक्शन डबल करना है, ये रॉन्ग है। दो हज़ार सत्ताईस तक करना है उत्तर प्रदेश सरकार को अपना मेज प्रोडक्शन जो है डबल करना है। तो इनकरेक्ट जो है ये ओनली फोर है, इनकरेक्ट है ओनली फोर, सी यहाँ पे सही है। इसके बाद है कि पीएम सूर्य घर योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने राज्य में कितने घरों में सौर पैनल लगाने का लक्ष्य रखा है? तो उत्तर प्रदेश में पच्चीस लाख घरों में सोलर पैनल लगाने का लक्ष्य रखा गया है और ओवरऑल टारगेट ही जो है एक करोड़ घरों का है। पीएम सूर्य घर योजना जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है, तो इसमें एक करोड़ घरों का टारगेट ओवरऑल है और उत्तर प्रदेश ने करीब पच्चीस परसेंट टारगेट ले लिया है कि पच्चीस लाख घरों में केवल उत्तर प्रदेश लगा देगा। निम्नलिखित में से किस पुलिस कमिश्नरेट ने उत्तर प्रदेश के पहले कमिश्नरेट कोर्ट मॉनिटरिंग सिस्टम को लॉन्च किया है? आगरा पुलिस कमिश्नरेट ने किया है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है।
अक्टूबर मंथ 2024 का complete Uttar Pradesh special current affair यहाँ पर पूरा हम लोग कवर करेंगे। इसमें एग्रीमेंट सेक्शन कोई है नहीं, अपॉइंटमेंट्स भी कोई ज़्यादा हुए नहीं है अक्टूबर 2024 में। अमाल क्लूनी महिला सशक्तिकरण पुरस्कार, Amal Clooney women empowerment award, ये ई रिक्शा ड्राइवर जो आरती है बहराइच से, जिनको मिशन शक्ति के तहत अब उत्तर प्रदेश की सरकार के से ई रिक्शा प्राप्त हुआ है, तो इनको मिला है by Kings King Charles third of United Kingdom. UK के जो किंग चार्ल्स थर्ड है उनके द्वारा ये पुरस्कार मिला है Amal Clooney women's empowerment award. Buckingham Palace में बाकायदा वो अपने पिंक ई रिक्शा पर पहुंची थी, जो उन्हें मिशन शक्ति योजना के तहत उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा सहायता के तौर पर दिया गया था। तो ये ध्यान रखिएगा, ये आ सकता है एग्जाम में। ये अवार्ड जो है एक ब्रिटिश चैरिटी के द्वारा दिया जाता है, प्रिंस ट्रस्ट इंटरनेशनल के द्वारा। ठीक है, ब्रिटिश सरकार का अवार्ड नहीं है, वहाँ की एक चैरिटी है, चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, प्रिंस ट्रस्ट, प्रिंस ट्रस्ट इंटरनेशनल, उसके द्वारा ये प्रायोजित पुरस्कार है। हालांकि दिया गया था वहाँ के आ, कह सकते हैं आ, किंग के द्वारा, किंग चार्ल्स थर्ड के द्वारा। नेशनल वाटर अवार्ड 2023 आ चुका है। नेशनल वाटर अवार्ड 2023 से पांचवा संस्करण है और इसमें जो उत्तर प्रदेश के जो भी डिस्ट्रिक्ट हो सकते हैं या फिर अगर state उत्तर प्रदेश को मिला है तो इसको हम लोग देख लेते हैं। वैसे तो इसमें कई कैटेगरीज होती हैं, जरूरी वाली जिसमें उत्तर प्रदेश के किसी भी कह सकते हैं भाग को चुना गया है उसको हमने यहाँ पे लिया है। जैसे सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में इस बार उत्तर प्रदेश द्वितीय पुरस्कार जीता है, ठीक है, द्वितीय पुरस्कार। सर्वश्रेष्ठ जिला श्रेणी में नॉर्थ जोन वाले में, नॉर्थ जोन में सर्वश्रेष्ठ जिला कैटेगरी में उत्तर प्रदेश का बांदा जिला जो है आया है। डिटेल्ड रैंकिंग वैसे मंथली करंट अफेयर में हम कवर करा चुके हैं। फर्स्ट प्लेस पर ओडिशा है, सेकंड पर उत्तर प्रदेश है, थर्ड में ज्वाइंट विनर्स पुडुचेरी यूटी और गुजरात state है। बेस्ट डिस्ट्रिक्ट में अगर हम देखें तो बांदा जो है नॉर्थ जोन में ज्वाइंट विनर है किसके साथ, जो है गांदेरबाल जो डिस्ट्रिक्ट है जे एंड के में, उसके साथ ज्वाइंट विनर है, ठीक है। वेस्ट जोन से इंदौर को चुना गया है, बालंगीर जिला ओडिशा को ईस्ट जोन से चुना गया है, विशाखापट्टनम जो है साउथ जोन में फर्स्ट पर है, तो ये ध्यान रखिएगा। बेस्ट विलेज पंचायत एक कैटेगरी होती है, इसमें उत्तर प्रदेश का कोई भी विलेज पंचायत नहीं है। अर्बन लोकल बॉडीज में सूरत गुजरात यहाँ पे फर्स्ट पर है, पूरी उड़ीसा सेकंड पर, पुणे महाराष्ट्र थर्ड पर। बेस्ट स्कूल कॉलेज में भी उत्तर प्रदेश का कोई स्कूल कॉलेज नहीं है, बेस्ट इंडस्ट्री में भी नहीं है, बेस्ट वाटर यूज एसोसिएशन में भी नहीं है, बेस्ट इंस्टीट्यूशन में भी नहीं है अदर देन स्कूल कॉलेज में। बेस्ट सिविल सोसाइटी में भी उत्तर प्रदेश का कोई अवार्डी संगठन नहीं है। इस वजह से जितने हमने यहाँ पे कराए हैं बस उतना ही ध्यान रखिएगा। समिट सेक्शन में देख लेते हैं दूसरा Uttar Pradesh international trade show जो हुआ था India expo mart greater Noida में उत्तर प्रदेश में। सत्तर देशों के साढ़े तीन सौ बायर्स ने इस ट्रेड फेयर में रजिस्ट्रेशन कराया था। ये कई बार पूछ लेते हैं स्टैट्स। सत्तर देशों के लगभग साढ़े तीन सौ बायर्स ने इस ट्रेड फेयर में रजिस्ट्रेशन कराया था। इसका उद्घाटन किसने किया? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने किया था और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने किया था। ये भी जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि पिछले ट्रेड शो जो हुआ था, ठीक है, फर्स्ट वाला, उसमें द्रौपदी मुर्मू जी ने उद्घाटन किया था, हमारी प्रेसिडेंट जी ने। इस बार वाइस प्रेसिडेंट जी और chief minister of Uttar Pradesh ने किया उद्घाटन।
एमसीक्यू सेक्शन यहाँ से शुरू हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Recently Uttar Pradesh higher education promotion policy जारी की गई है, जिससे क्वालिटी ऑफ एजुकेशन प्रमोट की जा सके उत्तर प्रदेश में। शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए, रोजगार प्रोत्साहन के लिए उत्तर प्रदेश उच्च शिक्षा प्रोत्साहन नीति 2024 मंजूर कर दी गई है, ये सही है। अगला इस पॉलिसी के अंतर्गत Rajiv memorial academic welfare society जो है एक विद्या यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश करेगी मेरठ में, ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे लिखा हुआ है, Rajiv memorial academic welfare society जो है एक केडी यूनिवर्सिटी सेटअप करेगी मथुरा में, और विद्या बल विद्या बाल मंडल नामक संगठन विद्या यूनिवर्सिटी सेटअप करेगा कहाँ पे, मेरठ में। तो ये यहाँ पे सही फैक्ट है, यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा ओनली वन, सी यहाँ पे सही है, ओनली वन यहाँ पे सही है। 20 अक्टूबर 2024 को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आर जे शंकर नेत्र अस्पताल का उद्घाटन कहाँ पे किया? इसका फुल नेम है R Jhunjhunwala Shankara eye hospital, Varanasi में 90 करोड़ रुपए की लागत से बना है। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा वाराणसी, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है, वाराणसी। 3 अक्टूबर 2024 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी ने कहाँ पर Radha Madhav wholesale family mart का उद्घाटन किया? इसका उद्घाटन किया था गोरखपुर में, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, गोरखपुर। शून्य गरीबी के लिए उत्तर प्रदेश ने जो कमिटमेंट किया उसमें क्या सही? उत्तर प्रदेश के सीएम जी ने कहा था 2 अक्टूबर 2024 को गांधी जयंती के अवसर पर कि उत्तर प्रदेश अगले साल यानी 2 अक्टूबर 2025 तक और पॉवर्टी फ्री जो है बनाया जाएगा। ये बहुत लॉन्ग टर्म गोल इन्होंने रख दिया है, मतलब बहुत ही शॉर्ट टर्म एक तरीके से इसको रख दिया है, जबकि किसी भी state को पॉवर्टी फ्री करना उतना आसान नहीं है। तो ये एक general अनाउंसमेंट आप कह सकते हैं, इसको कैसे करेंगे, क्या इसके पीछे योजना है, ये सब अभी नहीं बताया गया है। अगर आगे कुछ आता है तो हम आपको बताएंगे। आगे है एक, इसमें ये कहा गया है कि पोरेस्ट जो 10 से 25 फैमिली होंगी पर ग्राम पंचायत में, उनको आइडेंटिफाई करके उनको इस तरीके से हेल्प किया जाएगा कि वो जो है मुख्य धारा में आ सकें और गरीबी की जो कह सकते हैं रेखा है उससे बाहर आ सकें। तो ये दो चीज़ें अभी बताई गई इस प्लान के बारे में, अतिरिक्त कुछ नहीं बताया गया, कैसे करेंगे, कितना लाभ दिया जाएगा, नोडल एजेंसी कौन होगी, ये सब अभी नहीं बताया गया है। आंसर यहाँ पे हो जाएगा one and two both correct, C. 6 अक्टूबर 2024 को all India advocate cricket tournament का आयोजन जो है अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम लखनऊ में 6 अक्टूबर 2024 को किसने किया था? तो छत्तीसवां all India advocate cricket tournament का आयोजन जो है, मतलब उद्घाटन किसने किया था? सीएम जी ने। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, योगी आदित्यनाथ जी ने, बी। 25 अक्टूबर 2024 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने नवनिर्मित महंत दिग्विजयनाथ बहुउद्देशीय इंडोर स्टेडियम का लोकार्पण कहाँ पे किया था? मुख्यमंत्री जी ने इसका उद्घाटन किया था महाराजगंज में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है, महाराजगंज। अगला है रेडियो मैन ऑफ इंडिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? उत्तर प्रदेश के अमरोहा जिले के गजरौला निवासी राम सिंह बौद्ध ने रेडियो की विरासत को संरक्षित करते हुए अद्वितीय रेडियो संग्रह के साथ Guinness book of world record में नाम दर्ज किया है। Popularly known as radio man of India, Ram Singh Buddha Ram Singh Baudh has collected a collection of करीब ये बारह सत्तावन unique radios from nineteen twenties to two thousand ten. उन्नीस सौ बीस के दशक से लेकर 2010 तक के करीब बारह सौ सत्तावन अद्वितीय रेडियोस का इन्होंने संग्रह किया, रेडियो सेट्स का। ये सही है। इस collection has surpassed M Prakash previous record of six twenty five radios. ठीक है, तो इनका कलेक्शन सबसे बड़ा है, बारह सत्तावन अलग अलग प्रकार के रेडियोस इन्होंने कलेक्ट किए उन्नीस सौ बीस से लेकर 2010 तक जो चलते थे। तो सारे कथन यहाँ पे सही है, आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी। इनको रेडियो मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। ये अमरोहा जिला उत्तर प्रदेश से हैं। अक्टूबर 2024 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने, आदित्यनाथ जी ने महाकुंभ 2025 के लिए बहुरंगी लोगों का अनावरण किया है। इस महाकुंभ का आदर्श वाक्य क्या होगा, मोटो क्या होगा? कुंभ 2025 में जो होना है उसका मोटो यानी आदर्श वाक्य है सर्व सिद्धि प्रदह कुंभ। सर्व सिद्धि प्रदह कुंभ। इन्होंने जो लोगों का अनावरण किया गया है, इस डिजाइन में एक मंदिर, एक दृष्टा, एक कलश, एक अक्षय वट वृक्ष और भगवान हनुमान की एक छवि इसमें दिखाई गई है, जो सनातन सभ्यता के प्रकृति और मानव के संगम को दिखाती है। क्या क्या दिखाया गया है? अक्षय वट ट्री, ठीक है, अ टेंपल, अ सीयर, ठीक है, एक कलश को दिखाया गया, लॉर्ड हनुमान को इसमें दिखाया गया है। Kumbh Mela is recognized by UNESCO as an intangible cultural heritage of humanity. ठीक है, कुंभ मेला को intangible cultural heritage of humanity की लिस्ट में ऑलरेडी शामिल किया हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। अक्टूबर 2024 में निम्नलिखित में से किस विकास प्राधिकरण ने धारणीय शहरी विकास और पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन फंड की शुरुआत की है? तो उत्तर प्रदेश के शहरों में कई सारी डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ हैं, तो जो है सस्टेनेबल अर्बन डेवलपमेंट और एनवायरमेंटल कंजर्वेशन के लिए अयोध्या डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एक ग्रीन फंड की स्थापना की है, ग्रीन फंड को लॉन्च किया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है, ग्रीन फंड। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? अक्टूबर 2024 में मुख्यमंत्री योगी जी ने मेरठ में निर्मित किए जाने वाले कर्मचारी राज्य बीमा निगम एसी अस्पताल का शिलान्यास किया था। ये रॉन्ग है, क्योंकि मोदी जी ने जो है, पीएम मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था इस एसी अस्पताल का। तो एसी अस्पताल की नई बिल्डिंग का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? मेरठ में, ठीक है, लेकिन इसका उद्घाटन मोदी जी ने किया था। अगला है कि दीपो दीपोत्सव जो मनाया गया था तीस अक्टूबर 2024 को, योगी आदित्य आदित्यनाथ जी ने एक पुस्तक रिलीज की थी हृदय में राम। हृदय में राम किसने लिखी है? अयोध्या के मेयर महंत गिरीशपति त्रिपाठी ने। अयोध्या के मेयर गिरीशपति त्रिपाठी ने एक किताब लिखी है जिसका नाम है हृदय में राम। हृदय में राम, इसका विमोचन किसने किया? योगी आदित्यनाथ जी ने। ये सही है स्टेटमेंट। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है ओनली वन, इसमें ओनली वन ए यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला है उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश का पहला हिंदी साहित्य भाषा संग्रहालय स्टैब्लिश किया जाएगा? First Hindi literature language museum ये स्टैब्लिश किया जाएगा वाराणसी में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, वाराणसी।
जितने भी हिंदी स्कॉलर्स लिखे हैं उनकी पुरानी मैनुस्क्रिप्ट्स और ओरिजिनल पुस्तकों को इसमें रखा जाएगा। हाल ही में जारी National Commission for Protection of Child Rights NCPCR की रिपोर्ट के अनुसार बाल विवाह के खिलाफ लड़ाई में सबसे अग्रणी राज्य कौन है? तो एनसीपीसीआर पीसीआर के अनुसार बाल विवाह में जो हम कह सकते हैं बाल विवाह के खिलाफ जो लड़ाई लड़ी जा रही है पूरे देश के स्तर पर, उसमें सबसे ज़्यादा आगे है उत्तर प्रदेश। Option number C यहाँ पे सही है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट अब फाइंड करना है। महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए मिशन शक्ति 5.0 इनिशिएटिव अक्टूबर 2024 से इसके तहत 18 नए सखी निवास छात्रावास खोला जाए, खोले जाएंगे। मिशन शक्ति 5.0 इनिशिएटिव के तहत 18 नए सखी निवास हॉस्टल खोले जाएंगे। अब ऐसे एग्जाम पूछ सकते हैं कि सखी निवास हॉस्टल किसके लिए है? क्या ये विडो वुमेन के लिए है? क्या ये मतलब अठारह साल से कम उम्र की लड़कियों के लिए है, स्कूल गोइंग गर्ल्स के लिए है? नहीं, ये वर्किंग वुमेन के लिए है, जो कामकाजी महिलाएं उनके लिए है। तो ये ध्यान रखिएगा। सेकंड स्टेटमेंट देख लेते हैं। इंडियन वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो बरेली में है, इज्जत नगर बरेली में, इसने test किया है सरोगेसी टेक्नोलॉजी ऑन काउस। तो गायों में सरोगेसी टेक्नोलॉजी को उन्होंने सक्सेसफुली test किया है, ये भी सही है। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी। तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, डी। उत्तर प्रदेश सरकार ने 30 अक्टूबर 2024 को आठवें दीपोत्सव पर राम की पैड़ी समेत समेत अयोध्या के 55 घाटों पर कितने दिए जलाकर Guinness Book of World Record में नाम दर्ज किया? तो अयोध्या में दीपोत्सव मनाया गया था, पहली बात तो ये ध्यान रखेगा, अयोध्या में दीपोत्सव मनाया जाता है, वाराणसी में नहीं मनाया जाता है, ठीक है। तो इस बार दीपोत्सव में ये पच्चीस लाख बारह हज़ार पाँच सौ पचासी मिट्टी के दिए जलाए गए थे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। पच्चीस लाख से अधिक मिट्टी के दिए जलाए गए। इसमें 1121 वेदाचार्यों ने एक साथ आरती करवाई थी और कई सारे लोगों की एक साथ आरती करने का रिकॉर्ड भी यहाँ पर दर्ज किया गया Guinness Book of World Record में, ठीक है। तीस अक्टूबर 2024 को अयोध्या में दीपोत्सव का ये एट्थ एडिशन था, ये ध्यान रखिएगा। आगे है सत्ताईस अक्टूबर 2024 को मुख्यमंत्री योगी जी ने वाराणसी में भगवान हनुमान की कितनी ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया? इक्यावन फीट ऊंची की प्रतिमा का अनावरण किया था मुख्यमंत्री जी ने वाराणसी में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सही कथन या कथनों का चुनाव करना है। डेयरी उद्योग में प्रगति लाने के उद्देश्य से आईआईटी बीएचयू ने एक बायो इलेक्ट्रिक डिवाइस तैयार की है, जिससे तरबूज की तरबूज के बीज का उपयोग करके दूध में यूरिया की मिलावट का पता लगाया जा सकेगा। ये सही है। वाटरमेलन की सीड से मिल्क एडल्ट्रेशन का पता लगाया जा सकेगा। आईआईटी बीएचयू ने डेवलप किया है। मोर देन टेन टाइगर्स, जिनको शुगर केन टाइगर्स भी कहा जा रहा है, ये मिसिंग है sugar cane fields of Pilibhit tiger reserve से, ठीक है। या तो इनको हंट कर दिया गया है या तो ये माइग्रेट कर गए हैं। ये भी news आई थी, ये सही है। अगला है आईआईटी कानपुर के रिसर्चर्स ने एक एआई बेस्ड टेक्नोलॉजी यहाँ पे फाइंड करी है, जिससे अब्यूसिव अब्यूसिव कमेंट्स जो लोग देते हैं कमेंट सेक्शन में, जो साइबर बुलिंग के दायरे में आता है सोशल मीडिया में, उसको डिटेक्ट किया जा सकेगा।
तो ये सही तो है, लेकिन इसमें इंस्टीट्यूट का नाम गलत दिया हुआ है। आईआईटी बीएचयू के रिसर्चर्स ने ये टेक्निक खोजी है या निकाली है एआई बेस्ड टेक्नोलॉजी। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा only one and two correct, D यहाँ पे सही है। आईआईटी बीएचयू के रिसर्चर्स ने ये टेक्नोलॉजी निकाली है जिससे साइबर बुलिंग से संबंधित कमेंट्स जो है आइडेंटिफाई किए जा सकेंगे। उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किस देश को हथियार निर्यात करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो उत्तर प्रदेश में जो ये वेबली 455 रिवॉल्वर जो बनाई जाएगी, ठीक है, ये अमेरिका को एक्सपोर्ट की जाएगी। करीब 100 सालों बाद ये वेबली 455 रिवॉल्वर जो है भारत में मैन्युफैक्चर होगी। इससे पहले ये खाली ब्रिटेन में मैन्युफैक्चर की जाती थी। वेबली 455 रिवॉल्वर उत्तर प्रदेश में बनेगी, अमेरिका को एक्सपोर्ट की जाएगी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है, बी। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस वर्ष तक आवासीय, औद्योगिक और लॉजिस्टिक्स बुनियादी संरचना को बढ़ाने के लिए न्यू नोएडा सिटी के विकास को मंजूरी दे दी है? ये काफ़ी लॉन्ग टर्म प्लान है, काफ़ी दिन बाद इसको वैसे करेंगे। 2041 तक अभी लक्ष्य रखा गया है न्यू नोएडा सिटी बसाने का। गौतम बुद्ध नगर और जो कह सकते हैं बुलंदशहर के करीब चौरासी विलेजेस को शामिल करके एक पूरा मास्टर प्लान यहाँ पर नया सिटी बसाया जाएगा जिसको न्यू नोएडा कहा जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है, 2041 तक ये बन पाएगा, डी यहाँ पे सही है। अगला है उत्तर प्रदेश का सकल घरेलू सकल राज्य घरेलू उत्पाद वित्त वर्ष 2025 तक कितने ट्रिलियन रुपए से अधिक होने का अनुमान है? राज्य सकल घरेलू उत्पाद या सकल राज्य घरेलू उत्पाद वित्त वर्ष 2025 तक करीब 32 ट्रिलियन हो जाने का अनुमान है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। 2024 में आंकड़ा कितना रहने की उम्मीद थी? 26 ट्रिलियन की, तो सी यहाँ पे सही है। अगर करोड़ रुपए में देखें तो 32 लाख करोड़ ये आंकड़ा मान सकते हैं आप। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सर्वोच्च न्यायालय ने 3 अक्टूबर को जेलों में जाति आधारित जो श्रम आवंटन होता है उसको असंवैधानिक घोषित कर दिया है और तमिलनाडु, केरल, उत्तर प्रदेश सहित करीब 10 राज्यों की जो जेल नियमावली है यानी कि जेल मैनुअल्स है उनके प्रावधानों को रद्द कर दिया है। ठीक है, तो ये यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट है। अगला है कि ministry of civil aviation central government की तरफ से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यहाँ पे मिल गया है। उत्तर प्रदेश की फर्स्ट शेड्यूल एयरलाइन जो आने वाली है एयर शंख, एयर शंख एयरलाइन जो है 3 साल के लिए इसको एनओसी मिली है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की तरफ से। सी यहाँ पे सही है, both one and two correct, C both one and two correct. आगे बढ़ेंगे हम लोग। अक्टूबर 2024 में उत्तर प्रदेश के किस जिले में राज्य के पहले पीपीपी मॉडल पर बने KMC medical college and hospital का लोकार्पण किया गया था? ये है महाराजगंज में, ऑप्शन नंबर सी। उत्तर प्रदेश का first KMC medical college and hospital जो पीपीपी मॉडल पर बना है, सी यहाँ पे सही है, महाराजगंज। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? इक्कीस अक्टूबर 2024 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने पुलिस भर्ती दिवस के अवसर पर पुलिस कर्मियों के लिए कल्याणकारी योजनाओं की घोषणा की थी, ये सही है। अगला है Uttar Pradesh government has launched the campaign to reclaim pasture land for animals across the state aimed at restoring essential pasture areas, ये भी सही है। आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी, सी यहाँ पे सही है।
चार अक्टूबर 2024 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने पाँच वर्ष के सबसे कम उम्र के एफ I D rated खिलाड़ी कुशाग्र के साथ शतरंज खेला था। कुशाग्र किस ज़िले से संबंधित हैं? कुशाग्र उत्तर प्रदेश से हैं। तो कुशाग्र किस ज़िले से आते हैं? ये गोरखपुर को बिलोंग करते हैं। डी यहाँ पे सही है, गोरखपुर डी। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2024 में उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के छह जिलों में विशेष शिक्षा जोन बनाए जाने की घोषणा की है। जो छह जिलों में स्पेशल एजुकेशन जोन्स बनाए जाएँगे उनमें कौन सा शामिल नहीं है? तो लखनऊ, गोरखपुर, अयोध्या, आगरा, गौतम बुद्ध नगर और बुंदेलखंड में यहाँ पे बनना है। तो कौन सा जिला इसमें नहीं शामिल है? डी प्रयागराज। 20 अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने उत्तर प्रदेश के वाराणसी से क्षेत्रीय संपर्क योजना आरसीएस उड़ान के तहत विकसित किस हवाई अड्डे का उद्घाटन किया? तो वाराणसी से एक कार्यक्रम में पीएम मोदी जी ने वर्चुअली हरी झंडी दिखाई थी तीन एयरपोर्ट्स को, रीवा एयरपोर्ट मध्य प्रदेश को, अंबिकापुर एयरपोर्ट छत्तीसगढ़ को, सहारनपुर एयरपोर्ट जो उत्तर प्रदेश में बनेगा, तीनों एयरपोर्ट को हरी झंडी वाराणसी से दिखाई थी। वाराणसी से ध्यान रखिएगा। ये सभी एयरपोर्ट जो आरसीएस उड़ान स्कीम के तहत बनेंगे, डी यहाँ पे सही है। निम्नलिखित में से किस शहर की पहली three D printed art gallery राज्य के मतलब उत्तर प्रदेश की पहली three D printed art gallery जो है किस शहर में बनाई जाएगी? अयोध्या में बनेगी, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। In October 2024 Prime Minister Narendra Modi ji inaugurated phase two and phase three of National Centre of Excellence at Doctor Sampurnanand Stadium located in which city of Uttar Pradesh? Doctor Sampurnanand stadium जो बन रहा है ये वाराणसी में बन रहा है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। और वाराणसी में एशिया का पहला डिसेबल्ड फ्रेंडली स्टेडियम होगा, Asia first disabled friendly stadium होगा, ए यहाँ पे सही है। निम्नलिखित में से गलत कथनों का चयन करना है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के केंद्रीय पुस्तकालय में 25 वर्ष से बंद पड़े लॉकर खोलने पर प्राचीन खजाना मिला है, सही। The main objective of four day international carpet fair organised in Bhadohi in October 2024 to turn local into vocal. तो uh, कह सकते हैं जो state का जो कालीन राजधानी कही जाती है भदोही, वहाँ पे इंटरनेशनल कारपेट फेयर का ऑर्गेनाइजेशन हुआ था भदोही में, सही है। उज्जैन, काशी और वैष्णो देवी के बाद एक रेयर दर्शन सेंटर जो है भगवान का, ये कहाँ पे सेटअप किया जाना है? अयोध्या में। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा रॉन्ग स्टेटमेंट कोई नहीं है, डी करेक्ट है इसमें, हमारा आंसर हो जाएगा डी। अगला है बच्चों को बेहतर इलाज के लिए उत्तर प्रदेश में कहाँ पर विश्व के सबसे बड़े पीडियाट्रिक हार्ट सेंटर का निर्माण किया जाएगा? World's largest paediatric heart centre of excellence for treatment of children ये लखनऊ में खोला जाएगा, डी यहाँ पे सही है। लखनऊ में जो ऑलरेडी जो कार्डियोलॉजी सेंटर है संजय गांधी पीजीआई लखनऊ में, उसमें सेटअप किया जाएगा।
200 बेड का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस ये paediatric cardiology Sanjay Gandhi PGI Lucknow में स्टैब्लिश किया जाएगा। अमेरिका की एक फाउंडेशन है सलोनी हार्ट फाउंडेशन, उसके साथ समझौता उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने किया है इसको सेटअप करने के लिए। महाकुंभ मेला 2025 के संबंध में सही कथन का चयन करना है। प्रयागराज महाकुंभ मेला 2025 के लिए शीर्ष समिति की ग्यारहवीं बैठक की अध्यक्षता उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव मनोज कुमार सिंह ने की थी। चीफ सेक्रेटरी ने इसको हेड किया था, ये सही है। The primary theme of Guinness World Record to be set during Mahakumbh 2025 is Green and Clean Mahakumbh. तो ये भी सही है, आंसर यहाँ पे हो जाएगा C, one and two both correct. C. Uttar Pradesh के वाराणसी और चंदौली जिलों से होकर गुजरने वाली गंगा नदी पर कितने करोड़ रुपए की लागत से एक रेल से सड़क पुल बनाया जाएगा? रेलवे कम रोड ब्रिज जो है कंस्ट्रक्ट किया जाएगा वाराणसी और चंदौली के बीच। इसमें करीब 2650 करोड़ रुपए की लागत आएगी। सी यहाँ पे सही है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है गलत है? अक्टूबर 2024 में दो सौ उनचास विलेजेस को होम स्टे स्कीम के तहत मार्क किया गया था, जिससे उत्तर प्रदेश में रूरल टूरिज्म बढ़ाया जा सके। स्टेटमेंट रॉन्ग है क्योंकि अभी जो विलेजेस आइडेंटिफाई किए गए उनकी संख्या दो सौ उनतीस है, दो सौ उनतीस। बाकी ये बाकी चीज़ें सही है। होम स्टे स्कीम जो है उत्तर प्रदेश सरकार लागू करेगी, जिसके तहत जैसे रूरल एरियाज जहाँ जहाँ पड़ते हैं टूरिज्म स्पॉट में, जैसे कई सारे टूरिज्म स्पॉट जो हैं रूरल एरियाज में भी आते हैं उत्तर प्रदेश में, तो वहाँ के जो गांव हैं वो अपने घर को एक स्टे होम के तरीके, होम स्टे के तरीके डेवलप कर सकते हैं। मतलब अपने घर के एक दो कमरे अच्छे तरीके से सजवा करके उसको टूरिस्ट टूरिस्ट को किराए पर दे सकते हैं एक रात दो रात के लिए, और उनसे पैसे भी कमा सकते हैं। तो या तो डायरेक्टली दे सकते हैं या तो जब state की एजेंसी को दे देंगे उनसे किराया प्राप्त कर सकते हैं, तो दोनों को फायदा होगा। टूरिस्ट को अच्छी सुविधाएं मिलेगी और विलेजेस विलेजर्स जो हैं उनको अपने मकान का किराया भी मिलेगा। तो आईआईटी कानपुर ने एक डिवाइस डेवलप की है, इसको India first hand held x ray device कहा जा रहा है। मतलब हाथ में लेकर के आप एक्सरे कर सकते हैं, जैसे थर्मोमीटर होता है हैंड हेल्ड थर्मोमीटर, जिससे आप जो है बिना छुए जो जांच कर सकते हैं टेम्परेचर की। तो वैसे ही हैंड हेल्ड एक्सरे, आपको पता है एक्सरे मशीन जो है उसको सोफिस्टिकेटेड तरीके से एक अंधेरे कमरे में इंस्टॉल किया जाता है, फिर आपका एक्सरे लिया जाता है। लेकिन नहीं, आईआईटी कानपुर के रिसर्चर्स ने एक ऐसी एक्सरे मशीन लाई जिसमें हाथ में लेकर के वो डिवाइस आपका एक्सरे निकाल देंगे, और इसमें कहा जा रहा है दो घंटे के भीतर सौ पेशेंट का एक्सरे किया जा सकता है। ठीक है, तो ये वाला स्टेटमेंट सही है, ओनली टू यहाँ पे आपका सही है। इनकरेक्ट पूछा है तो आंसर हो जाएगा only one, only one incorrect है। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में कहाँ पर एआई नीति के तहत विश्व स्तरीय कन्वेंशन सेंटर का निर्माण किया जाना है, ये बताना है। तो एआई नीति के तहत विश्व स्तरीय कन्वेंशन सेंटर जो है ये बनाया जाएगा लखनऊ में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। गलत कथनों का चयन करना है। हाल ही में एक सर्वेक्षण के अनुसार लखनऊ में भिखारियों की अनुमानित वार्षिक आय करीब बारह लाख रुपए है, तो ये सही है।
The second run for Ram marathon, ये जो है ऑर्गेनाइज किया गया था वाराणसी में, क्रीड़ा भारती वाराणसी काशी प्रांत के द्वारा, ये सही है। पहला इसका आयोजन हुआ था 10 मार्च 2024 को run for Ram marathon Ayodhya में। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, गलत कोई नहीं है, तो आंसर हो जाएगा इसमें डी। डी यहाँ पे हमारा सही उत्तर है, उपरोक्त में से कोई भी इनकरेक्ट नहीं है। अगला है, निम्नलिखित में से सही कथन का चयन करना है। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के सर सुंदरलाल अस्पताल में उत्तर प्रदेश की पहली डायमंड लैब शुरू की जाएगी, जिसमें कैंसर मरीजों को निःशुल्क जेनेटिक जांच की सुविधा मिल चुक मिल सकेगी। कैंसर की जांच वगैरह काफ़ी महंगी होती है, जिन लोगों ने इलाज कराया तो उनको पता होगा। तो फ्री जेनेटिक टेस्टिंग जो है बीएचयू में हो, हो सकेगी सर सुंदरलाल हॉस्पिटल में। वहाँ पे उत्तर प्रदेश की पहली डायमंड लैब जो है सेटअप की जा रही है, ये सही है। International exhibition cum convention centre जो है बत्तीस एकड़ की जगह में लखनऊ में बनेगा, जिससे जो state लेवल के कल्चरल पॉलिटिकल state इवेंट्स या एग्जीबिशंस को उसमें ऑर्गेनाइज किया जा सकेगा, ये भी सही है। एम सैंड पॉलिसी लागू की गई उत्तर प्रदेश में, जिससे जो डेवलपमेंट और कंस्ट्रक्शन वर्क्स हैं उनको तेज किया जा सके, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इसमें डी, सारे कथन सही है, all of the above correct, D. हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले की पुलिस ने पहली महिला ड्रोन टीम बनाई है? पहली महिला ड्रोन टीम जो है ये डेवलप की गई है बाराबंकी में। First women drone team of Uttar Pradesh Barabanki में। ए। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में 21 एकड़ भूमि पर रामायण विश्वविद्यालय का निर्माण किया जा रहा है, जिसमें रामायण पर शोध कर सकेंगे छात्र। ये यूनिवर्सिटी कब तक रेडी होगी? 2025 तक एक रामायण यूनिवर्सिटी बनेगी। ए यहाँ पे सही है। अगला है, साल 2025 में होने वाले महाकुंभ में चार Guinness book of world record बनाने की तैयारी की जा रही है। ये चारों रिकॉर्ड आप पढ़ लीजिएगा। अब देखते हैं हम लोग कितना रिकॉर्ड यहाँ पे बना पाते हैं। इसमें आंसर जो है हो जाएगा डी। ठीक है, चारों वर्ल्ड रिकॉर्ड जो आगे बनाए जा सकते हैं वो आप पढ़ लीजिएगा। जब एक्चुअली बनाए जाएंगे तो हम आपको अलग से सूचित करेंगे। ज़्यादातर क्लीनलीनेस को लेकर है, ठीक है, घाटों की सफाई को लेकर के और स्वच्छ और हरित ऊर्जा की पहल दर्शाने के लिए एक हज़ार ई रिक्शों की परेड निकाली जाएगी, ये सब। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा खाद्य पदार्थों में मिलावट रोकने के लिए कानून पारित करने की तैयारी की जा रही है। इसमें जो ड्राफ्ट तैयार किया गया है इसमें कितने पनिशमेंट का प्रावधान रखा गया है अगर कोई खाने में मिलावट करता है तो 10 साल के मैक्सिमम पनिशमेंट का प्रावधान इसमें किया गया है। सी यहाँ पे सही है। मनोदयम ऐप के संदर्भ में क्या सही है? आईआईटी कानपुर की इंक्यूबेटर कंपनी है मनोदयम प्राइवेट लिमिटेड, उन्होंने एक मनोदयम ऐप निकाला है। इसके तहत क्या करेंगे कि जो वॉइस है, आप जो ऐप डाउनलोड करके उसमें अपना ऑडियो रिकॉर्ड करेंगे तो उसमें एआई टेक्नोलॉजी आपकी वॉइस को डिटेक्ट करेगी और देखेगी कि कितना मेंटल स्ट्रेस आपके अंदर है। ठीक है, अब आपकी वॉइस सुन करके वो बताएगा app. This app will be used to raise awareness about mental health and treat stress in the country, in the world. ये काफ़ी सही है। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, आंसर यहाँ पे हो जाएगा डी। मनोदयम ऐप अभी तो नहीं दिखा रहा है प्ले स्टोर पे, आगे देखते हैं और हम लोग चेक कर सकते हैं कि कितना हमारा मेंटल स्ट्रेस उस समय पर है।
उत्तर प्रदेश मतलब उत्तर प्रदेश में उत्तर भारत का पहला international school of milling technology कहाँ पे स्टैब्लिश किया जाना है? International school of milling technology establish किया जाना है लखनऊ में, भी यहाँ पे सही है। राजधानी लखनऊ में सेटअप किया जाएगा। कितने उत्तर प्रदेश के गांवों को इको विलेजेस के रूप में डेवलप किया जाएगा? 260 विलेजेस को इको विलेजेस के रूप में डेवलप किया जाएगा। डी यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रही फ़िल्म संतोष के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? संतोष फ़िल्म को उत्तर प्रदेश के लखनऊ में जो है शॉट किया गया है, मतलब उसकी शूटिंग हुई है और उसको ऑस्कर 2025 में यूनाइटेड किंगडम की तरफ़ से ऑफिशियल एंट्री के तौर पर ऑस्कर में भेजा गया है। यह फ़िल्म हिंदी भाषा में है, लेकिन इसके डायरेक्टर जो हैं वो यूके के हैं, जैसे मतलब ये जो है आपके डायरेक्टर संतोष नामक फ़िल्म के। भारतीय मूल की संध्या सूरी हैं जो यूके की नागरिक हैं, तो यूके की ऑफिशियल एंट्री या ऑस्कर के लिए गई है। Best international feature film for the year 2025। ध्यान रखिएगा ये भारत की नहीं है, भारत की तो लापता लेडीज़ है, वो सही है, लेकिन यूनाइटेड किंगडम ने एक हिंदी भाषा की फ़िल्म को, पहली बार ऐसा हुआ है कि यूनाइटेड किंगडम ने एक हिंदी भाषा की फ़िल्म को इंटरनेशनल फीचर फीचर फ़िल्म की कैटेगरी में चयनित होने के लिए नॉमिनेट किया है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, first time nominated a Hindi film by United Kingdom for official entry for as an official entry for international feature film category for the Oscar 2025, first time ever. ये बहुत पूछे जाने की उम्मीद है, ये ध्यान रखिएगा। पहली बार यूके ने क्या किया है, भारतीय मूल की यूके की नागरिक संध्या सूरी द्वारा डायरेक्टेड, जिसमें शाहना गोस्वामी ने भी काम किया है, उनकी एक फ़िल्म है संतोष नाम है, इसको लखनऊ में शूट किया गया है हिंदी भाषा में, लेकिन ये यूके की ऑफिशियल एंट्री है best international feature film category के लिए ऑस्कर 2025 के लिए। भारत की कौन है? लापता लेडीज है, ध्यान रखिएगा। आगे है उत्तर प्रदेश टूरिज्म डिपार्टमेंट ने चित्रकूट टूरिज्म ऐप लॉन्च किया है, जिससे जो चित्रकूट धाम जाने वाले डिवोटीज हैं उनको सपोर्ट किया जा सके, उनको जानकारी वगैरह से लेकर काफ़ी सारी सुविधाएँ दी जा सके। ये सही है। इस ऐप का नाम ध्यान रखिएगा चित्रकूट टूरिज्म ऐप, क्योंकि ऐप का नाम गड़बड़ करके आपको दे सकते हैं चित्रकूट धाम ऐप, चित्रकूट पर्यटन या पर्यटन चित्रकूट, ऐसे करके दे सकते हैं, आपको ध्यान रखना है। इस ऐप का नाम है Chitrakoot tourism app. Chief minister Yogi Adityanath ji ने चौदह ओलंपिक और पैरालंपिक एथलीट्स को अभी जो है राज्य सरकार की तरफ से सम्मानित किया था। ये सही है। आंसर यहाँ पर सही सही हो जाएगा C, one and two both correct. ठीक है, बोथ करेक्ट यहाँ पर सही है। ये वाला करंट अफेयर संतोष वाला जरूर ध्यान रखिएगा, इसके पूछे जाने की काफी उम्मीद है।